Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Reincarnation of the Strongest Sword God. Chapter 21 to 30। Wordless Summer द्वारा इस तरह कहे जाने पर लोनली स्नो ने कोई खंडन नहीं दिया। उसने केवल अपना सिर नीचे किया और अथर्व का पीछा करते हुए चला गया। लहराते हुए धीरे धीरे उसकी आंखें मूंद लीं। जब उसने अथर्व के बारे में सोचा जो कचरे के ढेर से सुसज्जित था, तो वह समझ नहीं पाया कि अथर्व ने लोनली स्नो को अपने पीछे करने के लिए किन तरीकों का इस्तेमाल किया था। लोनली स्नो ने डेथली फॉरेस्ट को साफ करना भी छोड़ दिया था। बॉस उस मूर्ख लोनली स्नो को नजरअंदाज करते हैं। कम से कम हम फिर से लोगों की तलाश शुरू कर देंगे। अब लेवल दो के बहुत सारे खिलाड़ी हैं, बैटल टू द एंड ने लोनली स्नो को देखते हुए तिरस्कार से कहा। लहराते हुए धीरे से सिर हिलाया। लोनली स्नो के जाने से उनकी पार्टी को कोई नुकसान नहीं हुआ। जहां तक अथर्व द्वारा डेथली फॉरेस्ट में गोता लगाने के लिए एक पार्टी बनाने की बात है, काल कोठरी को साफ करने का जिक्र ही नहीं तो कोई भी लेवल एक खिलाड़ी के साथ नहीं जाएगा। डेथली फॉरेस्ट के प्रवेश द्वार के सामने अथर्व और ब्लैकी लोगों को भर्ती करने के लिए लगातार चिल्लाते रहे। डेथली फॉरेस्ट के लिए ओपन पार्टी, कोई कठोर आवश्यकताएं नहीं, ठीक है, जब तक आप एक अनुभवी गेमर हैं। दो चार का इंतजार कर रहा है, अथर्व चिल्लाया। जब सभी ने इसके बारे में सुना तो लेवल दो के कई खिलाड़ी भाग गए थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि अथर्व की आवश्यकताएं बहुत कम थीं। कई छोटे दल उपकरण की गुणवत्ता के आधार पर लोगों को चुनेंगे। पास होने के लिए उन्हें सामान्य उपकरणों के कुछ टुकड़ों की आवश्यकता थी। हालांकि खेल के शुरुआती दौर में आम उपकरण के इतने टुकड़े किसके पास होंगे? मुझे पार्टी करो, मुझे पार्टी करो। मैं पहले से ही स्तर दो का मौलवी हूं। मुझे पार्टी करो। मैं लेवल दो शील्ड वॉरियर हूं। मेरे पास लेवल एक common plate armour arm guard का एक टुकड़ा भी है। पल भर में ही अथर्व ने चार लोगों को बुला लिया था। ये चार लोग मूल रूप से काफी खुश थे। वर्तमान में दस से अधिक लोग मौजूद थे, लेकिन केवल उन्हें चुना गया था। हालांकि पार्टी के नेता अथर्व के स्तर को देखने के बाद उन्होंने एक के बाद एक गुस्से में पार्टी छोड़ दी। भाड़ में जाओ, यह लेवल एक पर मौत के जंगल में मरने के लिए आने वाला एक नोब है। यदि आप कालकोठरी में प्रवेश करना चाहते हैं तो इसमें स्वयं प्रवेश करें। मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। कोई आश्चर्य नहीं कि पार्टी के लिए कोई आवश्यकताएं नहीं हैं। क्या आप चाहते हैं कि हम आपको सवारी दें? कोई मौका नहीं। वे चार लोग अत्यंत क्रोधित थे और उन्होंने जो आवाजें की वे व्यावहारिक रूप से दहाड़ रही थीं। डेथली फॉरेस्ट का हर खिलाड़ी इसे सुन सकता था। है, यहां तक कि एक स्तर एक खिलाड़ी भी मौत के जंगल में प्रवेश करने के बारे में शेखी बघारने की हिम्मत करता है। वह सिर्फ अनुभव और उपकरणों के लिए टैग करना चाहता है। मेरे लिए भाग्यशाली मैं नहीं गया। एक बड़े जंगल में सभी प्रकार के पक्षी हैं।
लेवल एक नोब के साथ कालकोठरी में प्रवेश करने के लिए कौन इतना मूर्ख होगा? क्या यह सिर्फ गाली दिए जाने जैसा नहीं लग रहा है? एक के बाद एक लेवल दो के खिलाड़ी अथर्व पर खुद को जरूरत से ज्यादा आंकने और उसकी मूर्खता के लिए हंसने लगे। यदि आप पार्टी नहीं करना चाहते हैं तो दफा हो जाइए। हम आप सभी से आने के लिए भीख नहीं मांग रहे हैं। ब्लैकी उनकी बात सुनकर आग बबूला हो गया। अथर्व की तकनीकों ने उन्हें बहुत पहले ही मना लिया था, फिर भी ये लोग अथर्व को नोब कह रहे थे। क्या कोई नोब लेवल दो के दुर्लभ संभ्रांत को मार सकता है जब वह लेवल दो था? क्या कोई नोब लेवल पांच के मुखिया को तब मार सकता है जब वह लेवल शून्य था? ये लोग सिर्फ दंभी और मूर्खों का एक समूह थे। बकवास, मेरा ज्ञान चौड़ा हो गया है। एक लेवल एक नोब पार्टी कमाल की हो सकती है। मैं वास्तव में देखना चाहता हूं कि आप दोनों एक पूरी पार्टी कैसे इकट्ठा करते हैं। जिस मौलवी ने अभी अभी पार्टी छोड़ी है, उसने ठंडी मुस्कान के साथ कहा। इस समय अकेला हिम भाग गया। अथर्व को देखते ही उसने झट से कहा, भाई एक्सपर्ट, मुझे इनवाइट कर दो। मैं आप लोगों के साथ मिलकर मृत्युंजय वन में प्रवेश करना चाहता हूं। मेरे पास कॉमन प्लेट आर्मर इक्विपमेंट के दो पीस हैं, डिफेंस चौबीस है। ठीक है, अथर्व ने तुरंत निमंत्रण भेजा। ब्लैकी ने कभी नहीं सोचा था कि लोनली स्नो वास्तव में अपनी मूल पार्टी को छोड़कर उनके पास आ जाएगा। उन्हें अचानक लोनली स्नो का अच्छा आभास हुआ। ब्लैकी ने लोनली स्नो के कंधों पर ताली बजाई, दिल से हंसते हुए कहा, तुम्हारी आंखें अच्छी हैं। चिंता मत करो, भाई फेंग का अनुसरण करना निश्चित रूप से कोई गलती नहीं होगी। बकवास बकवास, लोनली स्नो अभी भी उसके दिल में थोड़ा चिंतित था। पीसने की जगह अथर्व ने उसे बस इशारा किया था कि उसने उसे जल्दी से स्तर दो तक उठने दिया। हालांकि अथर्व खुद लेवल दो तक भी नहीं पहुंचा था और उसने अभी भी बहुत खराब उपकरण पहने हुए थे। लोनली स्नो समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। अगल बगल के खिलाड़ी तमाशबीन बने रहे। वास्तव में कोई था जो स्तर एक नोब के साथ कालकोठरी में प्रवेश करेगा। इस व्यक्ति के पास अच्छे उपकरण थे। बिल्कुल नए प्लेट आर्मर और बूट्स ऑन लोनली स्नो निश्चित रूप से सामान्य उपकरण होने चाहिए, न कि ट्रैश उपकरण। हालांकि लोनली स्नो पार्टी में शामिल हो गए थे, लेकिन अथर्व द्वारा 10 मिनट से अधिक समय तक भर्ती किए जाने के बाद एक भी खिलाड़ी उनके साथ शामिल नहीं हुआ था। उनमें से सिर्फ तीन के साथ कालकोठरी में प्रवेश करना और उसे साफ करना असंभव था। इस समय लहराते हुए धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से लोगों का एक समूह लाया। है भाई विशेषज्ञ ने अभी भी किसी को पार्टी नहीं की है। हम पहले ही अन्य तीन मजबूत सदस्यों को आमंत्रित कर चुके हैं। उन सभी के पास लेवल एक कॉमन इक्विपमेंट के कम से कम दो या तीन टुकड़े हैं। मौलवी अंतहीन ग्रीष्म रात्रि ने उपहास में अथर्व से कहा। धीरे धीरे लहराते हुए केवल अथर्व की ओर एक नजर डाली, फिर अपनी दृष्टि लोनली स्नो की ओर घुमाते हुए कहा, यदि आप उसके पीछे पीछे चलेंगे तो आपका कोई भविष्य नहीं होगा। इससे पहले कि हम कालकोठरी में प्रवेश करें, आप अभी भी इस पर ठीक से विचार कर सकते हैं।
मैं गारंटी देता हूं कि आपको निश्चित रूप से नुकसान नहीं होगा। बाद में धीरे से लहराते हुए अपनी निगाहें ब्लैकी की ओर घुमाई। पहले उसका सारा ध्यान ब्लैकी को नजरअंदाज करके अथर्व पर था। अब जब उसने करीब से देखा तो ब्लैकी के कपड़े बिल्कुल नए लग रहे थे। ब्लैकी के पास ब्लैकवुड स्टाफ भी था। उसके उपकरण काफी अच्छे होने चाहिए और वह भी लेवल दो का था, इसलिए उसकी तकनीक भी अच्छी होनी चाहिए। तुम भी बुरे नहीं हो। आप हमारी पार्टी में क्यों नहीं शामिल हो जाते? आपको पता होना चाहिए कि हम एलीट पार्टी हैं। यह ऐसा कुछ नहीं है जिसकी औसत खिलाड़ी तुलना कर सकते हैं। यदि हम एक साथ हैं, समतल करना, पीसना और कालकोठरी में गोता लगाना आसान हो जाएगा। लहराते हुए मंदमंद मुस्कराते हुए ब्लैकी की ओर देखा। भाड़ में जाओ। आपकी छोटी सी पार्टी के आधार पर मुझे अपने कब्जे में लेने की कोशिश कर रहे हैं। ब्लैकी ने डांटा क्योंकि उसने इशारा किया कि वह Blackwood staff eight waving slowly है। उसी समय उन्होंने कांस्य उपकरण के प्रभामंडल प्रभाव को प्रदर्शित करने के लिए यह कहते हुए चयन किया था, यह सामान्य उपकरण के केवल दो से तीन टुकड़े हैं। मेरे पास तीन ब्रॉन्ज इक्विपमेंट और दो कॉमन इक्विपमेंट हैं। धीरे धीरे लहराते हुए और बाकी लोग चौंक गए। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ब्लैकी इतनी ताकतवर है। उसके पास वास्तव में कांस्य उपकरण के तीन टुकड़े थे। इस अवधि के दौरान सामान्य उपकरण के दो से तीन टुकड़े रखने वाले व्यक्ति को विशेषज्ञ माना जाता था। जहां तक कांस्य उपकरण का एक टुकड़ा होने की बात है, वह व्यक्ति निश्चित रूप से एक विशेषज्ञ होगा। हर गिल्ड उस व्यक्ति के लिए लड़ेगा। हालांकि उनसे पहले ब्लैकी के पास वास्तव में कांस्य उपकरण के तीन टुकड़े थे। लहराते धीरे धीरे की पार्टी भी हैरान हो गई। जब उन्होंने कांस्य उपकरण के प्रभामंडल का प्रभाव देखा तो उनकी आंखें उनके सॉकेट से लगभग बाहर निकल आई थीं। कोई आश्चर्य नहीं कि अथर्व ने इतनी निडरता से व्यवहार किया। अथर्व को डरने की कोई बात नहीं थी क्योंकि उसने एक विशेषज्ञ का पक्ष लिया था। इस बीच ब्लैकी के पास खड़े लोनली स्नो के जबड़े ढीले पड़ गए थे। उसने ब्लैकी को अविश्वास से देखा। लोनली स्नो ने मूल रूप से अथर्व को शायद ही कभी देखा जाने वाला विशेषज्ञ माना था। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि ब्लैकी वास्तव में महान विशेषज्ञ थे। साथी भाई, अगर आप ऐसे नोब के साथ पार्टी करते हैं और काल कोठरी में प्रवेश करते हैं तो यह आपके लिए भी एक बोझ होगा। काल कोठरी को साफ करने में विफल होने का उल्लेख नहीं करने पर आपको एक बार मरना भी पड़ सकता है। आप हमारे साथ कैसे आए? कालकोठरी से दाना उपकरण के सभी टुकड़े आपके लिए चुनने के लिए स्वतंत्र हैं। हालांकि वेविंग स्लोली इस तरह के थप्पड़ के लिए गुस्से में था, अगर वह ब्लैकी को पकड़ सकता है तो कालकोठरी को साफ करने की संभावना बहुत अधिक हो जाएगी। मैं आपके विचारों से सहमत हूं। तुम्हारे जैसे अनाड़ी लोगों के समूह में शामिल होना वास्तव में मेरे लिए एक बोझ होगा, ब्लैकी ने हंसते हुए कहा। आप धीरे धीरे लहराते हुए चेहरा लाल हो गया, उग्र रूप से कह रहा था, फिर देखते हैं कि मौत के जंगल को पहले कौन साफ करता है। अपना टुकड़ा खत्म करते हुए लहराते हुए धीरे धीरे घूमे और चले गए। उन्हें विश्वास नहीं था कि इसमें एक नोब वाली पार्टी डेथली फॉरेस्ट को साफ कर सकती है। हम वह कालकोठरी में प्रवेश करने वाला एक शक्तिशाली क्षति डीलर है। क्या वह वास्तव में सोचता है कि वह इसे साफ कर सकता है? शब्दहीन समर ईर्ष्या से बड़बड़ाया। सही, हम सभी दिग्गज खिलाड़ी हैं।
हम निश्चित रूप से डंगडाइविंग में उनसे ज्यादा मजबूत हैं, द शील्ड वॉरियर ने अपने होठों को सिकोड़ लिया। वेव स्लोली की पार्टी के जाने के बाद अथर्व की पार्टी के लिए आवेदन करने वालों की संख्या भी अचानक बढ़ गई थी। ऐसा प्रभाव मुख्य रूप से ब्लैकी द्वारा पहने जाने वाले उपकरणों के कारण हुआ। इस अवधि में कांस्य उपकरण निश्चित रूप से एक विशेषज्ञ का प्रमाण था। यहां तक कि अगर पार्टी के नेता के रूप में एक नोब था तो कांस्य उपकरण के तीन टुकड़े वाले एक विशेषज्ञ को दो लोगों के रूप में मजबूत माना जा सकता था। ऐसे विशेषज्ञ होने का लाभ निश्चित रूप से औसत पार्टी से अधिक था। हालांकि अथर्व इस बार लोगों को बेतरतीब ढंग से आमंत्रित नहीं कर रहा था, एक निश्चित आवश्यकता थी। इस तरह की कार्रवाई से पहले अथर्व की पार्टी छोड़ने वाले चार खिलाड़ियों को बेहद पछतावा हुआ था। वे आवेग में कैसे काम कर सकते थे? अब अथर्व उन्हें शामिल होने की इच्छा होने पर भी मौका नहीं देगा। जिस तरह अथर्व उत्साहपूर्वक पार्टी के सदस्यों की भर्ती कर रहा था। डेथली फॉरेस्ट डंगन के प्रवेश द्वार के दक्षिण पश्चिम भाग में अचानक एक बड़ी गड़बड़ी दिखाई दी। एक के बाद एक कई खिलाड़ी भागे थे, उनमें से हर एक के भाव उत्तेजित थे। यह नहीं हो सकता। ऐसी जगह मिलना, ब्लैकी की दोनों आंखें सीधे आगे की ओर देखती थीं। अथर्व भी चौंक गया। वे रेड लीफ टाउन जैसे छोटे स्थान में भी इस तरह के एक महत्वपूर्ण व्यक्ति से मिल सकते थे। यह अकल्पनीय था। क्या ऐसा हो सकता है कि रेड लीफ टाउन एक ऐसी जगह थी जहां बैठे हुए बाघ और छिपे हुए ड्रैगन थे? केवल अथर्व ने इसे पहले कभी नहीं खोजा था। जैसे जैसे अधिक खिलाड़ी वहां जाने लगे, अथर्व का क्षेत्र इत्मीनान से मुड़ गया। भाई फेंग, मैं चीजें नहीं देख रहा हूं, है ना? या मैं अभी सपना देख रहा हूं? ब्लैकी ने अनिश्चितता से पूछते हुए अपनी आंखें मली। अथर्व अवाक था। एक कड़वी मुस्कान के साथ उन्होंने उस तीन सदस्यीय दल की ओर देखा जिसके कारण यह गड़बड़ी हुई थी। नवागंतुक सिर्फ कोई नहीं था, वह ब्लैकी की मूर्ति थी, देवी जेंटल स्नो। जेंटल स्नो का शरीर भव्य चांदी के रंग के प्लेट आर्मर के सूट में ढका हुआ था, जिससे उसके सुडौल और सुडौल शरीर का पता चलता है। उसकी दिव्य सुंदरता और बर्फ ठंडे स्वभाव में जोड़कर यहां तक कि महिलाओं के दिल भी उसके साथ साथ पुरुषों के एक बड़े समूह को भी प्रभावित करेंगे। यहां तक कि अथर्व भी यह स्वीकार किए बिना नहीं रह सका कि जेंटल स्नो सबसे संपूर्ण महिला थी जिसे उसने पहले देखा था, चाहे वह दिखावे, शरीर या स्वभाव के संबंध में हो। एक भी फीमेल सेलिब्रिटी नहीं थी जो उनकी बराबरी कर सके। जहां तक जेंटल स्नो के दोनों तरफ के दो लोगों की बात है तो अथर्व भी उनसे काफी परिचित था। वे उन्हें पहले भी बड़े न्यूज चैनलों पर देख चुके थे। वे सभी ईश्वर के क्षेत्र के प्रसिद्ध विशेषज्ञ थे। उनमें से एक झाओ यूएरू नाम की परम सुंदरी भी थी। अगर जेंटल स्नो को एक संपूर्ण शरीर और रूपरंग कहा जा सकता है तो झाओ यूएरू के पास शैतानी रूप से आकर्षक शरीर और रूपरंग था। उसकी हर हरकत एक प्रलोभन की तरह थी जो किसी व्यक्ति के दिल को प्रभावित कर सकती थी। उसने जो उग्र लाल वस्त्र पहना था उसे जोड़कर उसके शरीर ने एक जंगली जैसा आकर्षण बिखेरा। इस तरह के विस्मयकारी आकर्षण ने कई पुरुषों को उसके पास जाने और उस पर हमला करने के लिए प्रेरित किया था। हालांकि अगर आपने वास्तव में ऐसा किया है तो बधाई हो, आपने अभी अभी सीधे नरक के लिए एक तरफा टिकट अर्जित किया है।
ऐसा इसलिए था क्योंकि बड़े स्तन, कोई दिमाग नहीं और एक फूल की तरह नाजुक जैसे शब्द झाओ युएरू पर लागू नहीं होते थे। भगवान के क्षेत्र में उसका एक और उपनाम था फ्लेम विच। उसके पास यह उपाधि रखने का कारण यह था कि उसने इन पुरुष खिलाड़ियों का उपयोग करके लाशों का पहाड़ खड़ा कर दिया था। एक बार एक बड़े गिल्ड का एक गिल्ड लीडर था जिसने झाओ युएरू पर हमला करने की कोशिश की थी। परिणामस्वरूप जिस गिल्ड में एक लाख से अधिक खिलाड़ी थे, वे नहीं रहे। झाओ युएरू ने अपने गिल्ड लीडर का शिकार भी किया। यह घटना तभी समाप्त हुई जब उस गिल्ड लीडर को वापस लेवल शून्य पर मार दिया गया। तब से फ्लेम विच की उपाधि झाओ येरू पर डाल दी गई थी। स्नो देवी और फ्लेम विच की तुलना में उनकी ओर से पुजारिन को केवल सामान्य माना जा सकता है। वह अत्यधिक सुंदर नहीं थी, उसकी तकनीक खराब नहीं थी और वह स्टारमून किंगडम के प्रीस्ट लीडर बोर्ड की शीर्ष सौ रैंकिंग में भी थी। दो पूर्ण सुंदरियों के साथ साथ एक महान सुंदरता, इस तरह के संयोजन ने डेथली फॉरेस्ट में शानदार दृश्यों का निर्माण किया था। सैकड़ों खिलाड़ियों ने उन्हें घेर लिया, तीनों महिलाओं से परिचित होने की कोशिश कर रहे थे। दुर्भाग्य से तीनों सुंदरियों ने उनकी तरफ देखा तक नहीं। बहन युएरू, ये लोग वास्तव में डरावने हैं। हम कैसे वापसी करें और लेवल अप करें? डरपोक जियो युएर फुसफुसाया। हे युएर, डरो मत। यहाँ हल्की बर्फ के साथ भले ही आप इन घृणित अशिष्ट पुरुषों को दस गुना अधिक साहस दें, वे यहाँ आने की हिम्मत नहीं करेंगे, झाओ युएरू ने मुस्कुराते हुए कहा, गर्व से अपनी छाती बाहर निकाल ली। कोमल हिम ने जवाब में केवल अपना सिर हिलाया। इन लार टपकाने वाले अश्लील पुरुषों के बारे में उसने उन्हें अपनी आंखों में भी नहीं रखा। हालांकि एलीट मॉन्स्टर्स की ड्रॉप्स खराब नहीं हैं, स्किल बुक्स के लिए ड्रॉप रेट डेथली फॉरेस्ट में अधिक है। यदि हम कुछ और कौशल पुस्तकों के लिए प्रयास नहीं करते हैं तो हम भविष्य में बहुत धीरे धीरे ऊपर उठेंगे, जेंटल स्नो ने चुपचाप कहा। झाओ युएरू ने सहमति में अपना सिर हिलाया। हालांकि उन तीनों ने काफी संभ्रांत राक्षसों को मार डाला था, लेकिन कौशल पुस्तकों की संख्या बहुत कम थी। अब तक उन तीनों ने अभी तक तीन कौशल भी नहीं सीखे थे। यह वास्तव में उनकी ताकत के उपयोग और पीसने की दक्षता को प्रभावित कर रहा था। मृत्यु वन के लिए प्रभावी पार्टी एक चिकित्सक और एंटी की तलाश में तीन तीन की प्रतीक्षा कर रहा है। कुछ देर देखने के बाद अथर्व चिल्लाता रहा। हालांकि जेंटल स्नो और झाओ युएरू वास्तव में आकर्षक थे, अथर्व अब बच्चा नहीं था। उसने बहुत सारी सुंदरियों को देखा था, खासकर जब वह शैडो का कप्तान बना। कई सुंदरियां स्वेच्छा से खुद को अथर्व पर फेंक देंगी। जहां तक जेंटल स्नो और झाओ युएरू की बात है तो यह काफी अच्छा था कि उन्हें सिर्फ आनंद के लिए देखा जाए। ऐसी सुंदरियों के बारे में अथर्व सोच भी नहीं सकता था। उनका मुख्य लक्ष्य अभी व्यापार में उतरना था। हालांकि अथर्व के चिल्लाने पर कोई जवाब नहीं मिला। एक भी खिलाड़ी ने उनकी तरफ देखा तक नहीं था। वे सभी जेंटल स्नो के तीन के समूह को घूर रहे थे और लार टपका रहे थे। यहां तक कि ब्लैकी भी कोई अपवाद नहीं था। उसकी आंखें घूरने से लगभग अपने सॉकेट से बाहर निकल चुकी थीं। अथर्व ने लाचारी से अपना सिर हिलाया और चिल्लाता रहा और लोगों को भर्ती करता रहा। बकवास, यह मूर्ख क्या बकवास कर रहा है?
क्या आपको वास्तव में लगता है कि कालकोठरी में आपके साथ कोई भी आत्महत्या करेगा? जल्दी स्क्रैम करो, लेवल एक नोब। सुंदरियों को देखने से मेरा ध्यान भटकाना बंद करो। कई खिलाड़ियों ने नाराजगी जतानी शुरू कर दी। दो उच्च कोटि की सुंदरियां पहले ही दिखाई दे चुकी थीं, फिर भी अथर्व उनके करीब जाने की कोशिश करने के बजाय वास्तव में यहाँ शोर मचा रहा था। अगर उन सुंदरियों को डर लगता तो आप क्या करती? वह व्यक्ति दिलचस्प है। वह वास्तव में इतने सारे लोगों की शत्रुता को आकर्षित कर सकता है। क्या उसने पहले कुछ अनैतिक किया है? जियो यूएर ने अथर्व की ओर इशारा करते हुए खिलखिलाते हुए अर्धचंद्र जैसी मुस्कान दिखाई। झाओ यूएरू ने भी अपनी आंखों पर निशाना साधा। उसे अथर्व से कुछ खास नहीं लगा। यहां तक कि उसने फटे पुराने कपड़े भी पहने हुए थे। झाओ यूएरू को लगा कि अथर्व बस भीड़ का ध्यान खींचने की कोशिश कर रहा है। उसने अचानक तिरस्कार में कहा, वह निश्चित रूप से हमारा ध्यान आकर्षित करने के लिए ऐसा कर रहा है। चलो उससे परेशान न हो और कालकोठरी में गोता लगाने के लिए जल्दी से तीन लोगों को पार्टी दें। जितने पुरुषों ने उनका ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की थी, उनकी संख्या बहुत अधिक थी। झाओ युएरू ने उन सभी प्रकार के तरीकों को देखा था जो इन लोगों ने पहले इस्तेमाल किए थे, और अथर्व का तरीका कोई दुर्लभ दृश्य नहीं था, बल्कि पुराना था। जेंटल स्नो ने कोई राय नहीं दी, केवल अथर्व को देखा। उसे अथर्व से आने वाली एक अजीब सी अनुभूति हुई, यह एक छिपी हुई तलवार की आत्मा थी। जेंटल स्नो विशेष रूप से अथर्व की कमर के चारों ओर लटके आग पोकर के बारे में चिंतित थी। कोमल हिम, तुम्हें क्या हुआ? झाओ यूएरू ने उत्सुकता से जेंटल स्नो को देखा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कोमल हिम बेहद साधारण अथर्व को क्यों घूरती रहेगी। यह कुछ भी नहीं है। शायद यह सिर्फ मेरी कल्पना है। हमें जल्दी करना चाहिए और कालकोठरी में गोता लगाने के लिए कुछ लोगों को भर्ती करना चाहिए। जेंटल स्नो ने अपना सिर हिलाया, अब अथर्व की कमर पर फायर पोकर को नहीं देख रही थी। मूल रूप से अथर्व की पार्टी को पहले से ही लोगों की भर्ती करने में परेशानी हो रही थी। हालांकि झाओ युएरू के एक वाक्य के कारण किसी और ने अथर्व की पार्टी पर ध्यान नहीं दिया था, भले ही उनकी पार्टी में कोई विशेषज्ञ मौजूद हो। झाओ युएरू के सामने सैकड़ों खिलाड़ियों को कतार में खड़ा देखकर अथर्व ने अपनी बेबसी जाहिर की। तीनों महिलाओं के आगमन का समय वास्तव में खराब था। भाई फेंग, हम वहां भी क्यों नहीं जाते? ब्लैकी ने बेशर्मी से सुझाव दिया। ठगदड़, आप मेरे लिए क्या ले जाते हैं? अथर्व ने ब्लैकी पर नजरें गड़ा दी। ये बंदा तो बड़ा ही बेशर्म था, प्यार पाकर दोस्ती भूल गया। इसके बजाय लोनली स्नो बेहतर था। वह वास्तव में ईमानदार व्यक्ति थे। शुरुआत में लोनली स्नो ने केवल कुछ झलकियां देखी, लेकिन कुछ तारीफों के बाद रुक गई। उसने अथर्व को अपने पक्ष में लोगों को भर्ती करने में भी मदद की थी। अथर्व द्वारा डांटे जाने के बाद ब्लैकी की दोबारा बोलने की हिम्मत नहीं हुई। वह कतार में खड़े उन खिलाड़ियों को केवल ईर्ष्या की दृष्टि से चुपचाप देख सकता था। दस मिनट बाद भी अथर्व ने एक भी व्यक्ति को भर्ती नहीं किया था। इसी तरह जेंटल स्नो की पार्टी ने भी एक भी व्यक्ति को भर्ती नहीं किया था। हालांकि अथर्व के मामले में ऐसा इसलिए था क्योंकि कोई भी उनकी पार्टी में शामिल होने नहीं आया था, जबकि जेंटल स्नो की पार्टी के लिए ऐसा इसलिए था क्योंकि जो खिलाड़ी शामिल होना चाहते थे वे उनकी विशिष्टताओं से मेल नहीं खाते थे।
एक पक्ष स्वर्ग में था, जबकि दूसरा पृथ्वी पर था। अथर्व के पास और कोई विकल्प नहीं था। वह इस तरह से घसीटना जारी नहीं रख सकता था, उनका समय कीमती था। वह केवल भर्ती में अपवाद कर सकता था। डेथली फॉरेस्ट के लिए कुशल पार्टी, हमारे पास पार्टी का नेतृत्व करने वाला एक विशेषज्ञ है। एक कोशिश में स्पष्ट स्तरों की कोई सीमा नहीं, मरहम लगाने वालों और क्षति डीलरों की तलाश में तीन तीन की प्रतीक्षा कर रहा है। हालाँकि अथर्व के शब्दों ने कई खिलाड़ियों को तिरस्कार के भाव भेजे थे। यहाँ तक कि अगर आप ध्यान आकर्षित करने की कोशिश कर रहे थे तो आपके पास नीचे की रेखा होनी चाहिए। वर्तमान में स्तर दो के दसियों खिलाड़ी पहले से ही थे, जो कालकोठरी से बाहर हो गए थे। उनमें से हर एक ने कहा था कि मौत के जंगल को साफ करना असंभव था। दूसरी ओर अथर्व ने कहा कि उनकी पार्टी के स्तर की कोई सीमा नहीं है। तो क्या वह यह कहने की कोशिश नहीं कर रहा था कि मौत के जंगल को साफ करने के लिए उसे केवल एक व्यक्ति की जरूरत है? क्या यह संभव था? हालाँकि अथर्व की निचली रेखा ने अभी भी कुछ खिलाड़ियों का ध्यान आकर्षित किया था। कुछ ही पलों में लेवल एक के खिलाड़ियों का एक समूह शामिल होने के लिए दौड़ता हुआ आया। लेवल एक के दसियों खिलाड़ी दौड़ते हुए आए। अथर्व की पार्टी के सामने का इलाका भी गुलजार होने लगा था। यह व्यक्ति वास्तव में कुछ है। वह काल कोठरी में प्रवेश करने के लिए इतना बेताब है कि उसे स्तर एक के नोस की भी आवश्यकता होगी। क्या वह नहीं जानता था कि लेवल दो की एक एलिट पार्टी पहले ही हो चुकी है जो मरकर लौटी थी? कौन उसकी परवाह करता है? एक नोब आखिर एक नोब है। हम उनके विचारों को नहीं समझ पाएँगे। लेवल दो के खिलाड़ियों की लंबी कतार अथर्व की हरकत पर एक के बाद एक हंसने लगी। वे सभी अथर्व को मजाक बनते देखना चाहते थे। वे लोग वास्तव में दिलचस्प हैं। यहाँ तक कि मुझे डेथली फॉरेस्ट को साफ करने का ज्यादा भरोसा नहीं है, फिर भी वे वास्तव में लेवल एक के खिलाड़ियों के समूह के साथ इसे साफ करना चाहते हैं। झाओ युएरू के होंठ थोड़े मुड़े हुए थे। अथर्व की दिशा में देखते हुए एक शानदार मुस्कान दिखाई दे रही थी। उसकी आवाज में उपहास और तिरस्कार का संकेत था। कोमल हिम ने भी दूर से अथर्व की ओर एक दृष्टि भेजी। अथर्व का स्वभाव शांत और आत्मविश्वासी दोनों था। उपहास करने से वे क्रोधित नहीं हुए। उसकी हर एक हरकत बहुत परिपक्व थी, भगवान के डोमेन के विशेषज्ञों से बहुत अलग नहीं थी जो उसने पहले देखे थे। हालाँकि उसे समझ नहीं आया कि अथर्व का आत्मविश्वास कहाँ से आया। Deathly forest red leaf town का पहला कालकोठरी था और यह हर किसी का पहली बार भगवान के डोमेन में एक कालकोठरी के संपर्क में था। उनकी कठिनाइयां एक अज्ञात थीं। यहाँ तक कि गिल्ड के संभ्रांत दल भी कालकोठरी में प्रवेश करने से पहले अपने सदस्यों को सावधानी से चुनेंगे। दूसरी ओर अथर्व ने जरा भी परवाह नहीं की, जैसे कि छह खिलाड़ियों को इकट्ठा करना ही काफी था। शायद मैं सिर्फ चीजों के बारे में सोच रहा हूं। वह सिर्फ लेवल एक का खिलाड़ी है, तो वह डेथली फॉरेस्ट को कैसे साफ कर सकता है? कोमल हिम ने उसके सुंदर बालों को सहलाया। उसका दिल अब अथर्व की अजीब हरकतों के बारे में नहीं सोच रहा था। उसने अपने हाथ को देखा, उस पर प्रदर्शित खिलाड़ी की जानकारी पर लेवल दो समनर, मैजिक अटैक 28, एचपी 150, डिफेंस 8, मूवमेंट स्पीड 4। फेल। अगला। बाद में एक और अभिशाप आगे बढ़ा। उस व्यक्ति ने स्नो देवी, जेंटल स्नो को अपने स्वयं के गुण भेजे। दूसरी तरफ अथर्व भी खिलाड़ियों के आंकड़े देख रहा था। हालाँकि उसके पास निचली रेखा नहीं थी, उसके पास एक निचली रेखा थी।
लेवल एक के इन खिलाड़ियों के उपकरण और स्तर स्तर दो के खिलाड़ियों की तुलना में बहुत खराब थे, जिन्हें जेंटल स्नो की पार्टी भर्ती कर रही थी। हालाँकि वे अभी भी खिलाड़ी थे। जब तक वे अपने आठ फ्री एट्रीब्यूट पॉइंट्स को शुरुआत में ही नहीं जोड़ते थे, तब तक छह मैन पार्टी के साथ डेथली फॉरेस्ट को साफ करने की संभावना बहुत अधिक थी। उन शील्ड वॉरियर्स और गार्जियन नाइट्स के लिए जिन्होंने पूरी तरह से स्ट्रेंथ या वेपन्स जॉब जोड़ा, लेकिन चपलता नहीं जोड़ी, उन सभी को खारिज कर दिया गया। बड़े भाई, कृपया मुझे पार्टी दें। हालाँकि मैं सिर्फ लेवल एक गार्जियन नाइट हूं, मेरे पास लेवल शून्य कॉमन इक्विपमेंट का एक टुकड़ा है। साथ ही मेरे सभी आठ गुण बिंदु अभी भी उपलब्ध हैं। मैं आपकी आवश्यकताओं के आधार पर उन्हें पूरी तरह से जोड़ सकता हूं। कोला नाम के एक युवक ने याचना की, उसकी आँखें उम्मीदों से भरी थीं। अथर्व थोड़ा हैरान हुआ। एक गार्जियन नाइट जिसने कोई विशेषता अंक नहीं जोड़ा, वह वास्तव में स्तर एक तक पहुँच सकता था। यह एक उत्कृष्ट कृति थी। यह ज्ञात होना चाहिए कि गार्जियन नाइट्स का हमला बहुत कम था, जिससे राक्षसों को मारना मुश्किल हो गया। आमतौर पर वे राक्षसों को मारने के लिए पार्टी करते थे। पीसने की दक्षता बढ़ाने के लिए वे शक्ति के कुछ बिंदुओं को जोड़ देंगे, अन्यथा समतल करना बहुत धीमा होगा। गार्जियन नाइट कोला। कोला कोला। जब अथर्व ने कोला के चेहरे और उसके लंबे और मांसल शरीर को देखा तो उसे लगा कि यह कुछ जाना पहचाना है। अचानक वह गहरी सोच में पड़ गया। उनकी स्मृति में ऐसा व्यक्ति प्रतीत होता था। यह सही है, यह अत्याचारी भालू है। अथर्व इसे याद करने में कामयाब रहा। अत्याचारी भालू का नाम कोला था। अत्याचारी भालू पहले दर्जे के गिल्ड ब्रिलियंट स्टार्स का मुख्य एमटी था। गॉड्स डोमेन के शुरुआती दौर में अत्याचारी भालू लगातार असफल रहा, यहाँ तक कि उन्हें third rate guild Heaven's Crown द्वारा बाहर कर दिया गया था। ब्रिलियंट स्टार्स में प्रवेश करने के बाद कोला अचानक चमकने लगा। वह गिल्ड में एक सामान्य पार्टी के एमपी से कोर एलीट पार्टी के एमपी में बदल गया। वह स्टार मून किंगडम के गार्जियन नाइट लीडर बोर्ड पर पंद्रहवें स्थान पर था। कोला हमला करने और बचाव करने दोनों में सक्षम होने के लिए जाना जाता था। अथर्व ने कभी नहीं सोचा था कि अत्याचारी भालू अपने आप उसके पास दौड़ेगा। कोला भी एक शर्मीला व्यक्ति था। यह दस साल बाद के अत्याचारी भालू से बिल्कुल अलग था। अचानक अथर्व को एक विचार आया। वर्तमान में अत्याचारी भालू को ब्रिलियंट स्टार्स का उल्लेख नहीं करने के लिए अभी तक स्वर्ग के मुकुट में शामिल होना था। अगर अथर्व कोला का शिकार कर सकता है और कोला को अपने एमटी में बदल सकता है, तो क्या भविष्य में डंगडाइविंग बहुत आसान नहीं होगी? बिग ब्रदर, मैं गारंटी देता हूं कि कालकोठरी के अंदर होने पर मैं आपकी आज्ञाओं को पूरी तरह से सुनूँगा। कृपया इस पर विचार करें। कोला के स्वर में भीख मांगने का संकेत था। अथर्व की हँसी लगभग छूट ही गई थी। महान अत्याचारी भालू वास्तव में कालकोठरी में स्थिति के लिए ऐसे फुसफुसाते हुए स्वर में बोलेंगे। हालाँकि अथर्व ने अभी भी इसे अंदर रखा। लेवल एक के खिलाड़ी जो यहाँ आए थे, सभी भाग्यशाली होने की उम्मीद कर रहे थे।
लेवल दो के खिलाड़ियों के साथ डेथली फॉरेस्ट में प्रवेश करने वाली अन्य पार्टियां पहले से ही अच्छी नहीं थीं, उनके जैसे लेवल एक के खिलाड़ियों का जिक्र ही नहीं। यदि वे एक बार मौत के जंगल में प्रवेश कर सकते हैं और सौभाग्य से एक या दो उपकरण प्राप्त कर सकते हैं तो यह उनके भविष्य के विकास के लिए बहुत मददगार होगा। उस समय एक बड़े गिल्ड में प्रवेश करना बहुत आसान हो जाता था। ठीक है, मैं आपको इसमें शामिल कर सकता हूं। अथर्व का चेहरा गंभीर हो गया और उसने कहा, हालांकि आपको पता होना चाहिए कि आप जैसे एक स्तर एक के नोब को मौत के जंगल में लाना आसान नहीं है। मैं आपको मौत के जंगल में नहीं ले जा सकता और फिर उपकरण मिलने के बाद आप कुछ अन्य कुलीन दलों में शामिल हो जाते हैं। क्या मैं व्यर्थ ही प्रयास नहीं करूंगा? जब अथर्व ने अपना भाषण समाप्त किया तो लेवल एक के कुछ खिलाड़ियों ने अचानक तिरस्कारपूर्ण नजरें डाली। क्या आप भी लेवल एक नोब नहीं थे? हालांकि अथर्व को इस बात की कोई परवाह नहीं थी कि ये लोग क्या महसूस करते हैं। उन्होंने आगे कहा, मैं एक स्थिर पार्टी बनाना चाहता हूं। यहां तक कि अगर हमें सदस्यों की जरूरत है तो यह प्राथमिकता के रूप में स्थिरता के साथ होगी। यदि आप कालकोठरी में प्रवेश करना चाहते हैं तो आपको दीर्घावधि के लिए तैयार रहने की आवश्यकता है। जब मैं तुम्हें कालकोठरी में गोता लगाने के लिए बुलाऊं तो तुम्हें अवश्य आना चाहिए। आप अस्वीकार नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास कुछ अन्य मामले हैं। तो आपकी पसंद क्या होगी? जब अन्य खिलाड़ियों ने अथर्व को ऐसा कहते सुना तो वे अचानक चुप हो गए। अथर्व के इरादे बहुत साफ थे। यदि आप पार्टी में प्रवेश करना चाहते हैं तो आप भविष्य में अन्य पार्टियों में शामिल नहीं हो पाएंगे, गिल्ड में शामिल होने का तो जिक्र ही नहीं है। हर कोई जानता था कि एक गिल्ड में प्रवेश करना अपनी खुद की ताकत को जल्दी से बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है। वर्तमान में उनमें से किसी भी गिल्ड में शामिल होने की योग्यता उनके पास नहीं थी, इसलिए वे एक या दो उपकरण प्राप्त करने की उम्मीद में अपनी किस्मत आजमाने के लिए यहाँ आए थे। वे बाद में उन संघों में शामिल होने में भी सक्षम हो सकते हैं। तो वे केवल एक कालकोठरी में प्रवेश करने के लिए एक अच्छी गिल्ड में प्रवेश करने के अपने अवसरों को कैसे छोड़ पाएंगे? कोला ने भी कभी नहीं सोचा था कि अथर्व ऐसी डिमांड करेगा। हालांकि यह अभी भी उचित था। आप यह उम्मीद नहीं कर सकते कि दूसरे लोग आपको ऊपर लाएंगे, फिर जब आप मजबूत हो जाएं तो छोड़ दें। हालांकि जब अथर्व ने ये शब्द कहे तो उसमें विश्वास करने की क्षमता नहीं थी। इस समय ब्लैकी बाहर खड़ा था और गुस्से में बोला, बस आप नोबो को देखकर कोई भी नहीं है जो आपको कालकोठरी में गिराना चाहेगा, और आप अभी भी भविष्य में एक गिल्ड में शामिल होना चाहते हैं और उनके लाभों का आनंद लेना चाहते हैं। क्या आप अपने आप को विशेषज्ञ समझते हैं या आप हमें बेवकूफ समझ रहे हैं? कोला ने सोचा कि ब्लैकी विशेषज्ञ ने जो कहा था वह सही था। इस पार्टी में कांस्य उपकरण के तीन टुकड़ों के साथ एक स्तर दो विशेषज्ञ भी था, जबकि कोला खुद एक नौसिखिया नोब था। तो उसे शिकायत करने का क्या अधिकार था? बिग ब्रदर एक्सपर्ट के संकेत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। छोटा भाई अपनी भूमिका निभाने का प्रयास अवश्य करेगा। कोला लगातार ब्लैकी का शुक्रिया अदा करती रही। ब्लैकी को कोला द्वारा एक विशेषज्ञ के रूप में धन्यवाद और संदर्भित किए जाने से कुछ असहज महसूस हुआ। ब्लैकी एक विशेषज्ञ का एक पूर्ण पाखंडी था। हालांकि किसी के द्वारा ऐसा कहे जाने से ब्लैकी भगवान के क्षेत्र में और भी अधिक विशेषज्ञ बनना चाहता है।
ब्लैकी खूबसूरती से किया, अथर्व ने थम्स अप किया और चुपचाप ब्लैकी की तारीफ की। अथर्व ने कभी नहीं सोचा था कि ब्लैकी इस तरह अत्याचारी भालू को वश में कर लेगी। अत्याचारी भालू ने सम्मान से भरे चेहरे के साथ ब्लैकी को बिग ब्रदर भी कहा था। ब्लैकी अचानक भ्रमित हो गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसने ऐसा क्या किया है जो अथर्व की तारीफ के काबिल है। हालांकि वह अभी भी बहुत खुश था। कम से कम उसने अथर्व के लिए कुछ तो किया था, हालांकि वह नहीं जानता था कि उसने वास्तव में क्या किया है। दस मिनट बाद अथर्व ने आखिरकार छह खिलाड़ियों को इकट्ठा किया। वे अब डंगडाइविंग शुरू कर सकते हैं। हालांकि अथर्व की पार्टी इकट्ठी हो गई थी, लेकिन लेवल दो के ऑब्जर्विंग खिलाड़ी हंसने लगे थे। वे हंस नहीं रहे थे क्योंकि अथर्व ने जितने भी खिलाड़ियों को आमंत्रित किया था वे सभी स्तर एक थे। इसके बजाय पार्टी में जो नौकरियां थीं वे बहुत ही आकर्षक थीं। वे जोर से हंसे बिना नहीं रह सके। यह नोब वास्तव में कुछ है और यहां तक कि मैं उसकी प्रशंसा करना शुरू कर रहा हूं। वे बस एक आत्मघाती पार्टी हैं। मैं वास्तव में उस विशेषज्ञ पर दया करता हूं जो वास्तव में इस तरह के एक विदेशी खिलाड़ी को साथ लाता है। विशेषज्ञ तो उन्हें पार्टी का नेता बनाने के लिए तैयार भी हो गए थे। लाइन में लगे लेवल दो के खिलाड़ियों ने बहस शुरू कर दी और काफी खिलाड़ी ऐसे भी थे जो जोर जोर से हंसते हुए अपना पेट पकड़ रहे थे। वह सिर्फ गैलरी में खेल रहा है, झाओ युएरू ने अपनी भौहों को थोड़ा सिकोड़ लिया। उसने अथर्व को देखकर अपना सिर घुमा लिया, उसका दिल थोड़ा बेचैन हो गया। इससे पहले वह जहां भी जाती हर किसी का ध्यान होती, लेकिन आज सबकी निगाहें अथर्व जैसे छोटे से नोब पर टिकी थीं। हालांकि हर कोई उसका मजाक उड़ा रहा था, फिर भी वह उनका केंद्र बिंदु था। ठीक है युएरू, हमें जल्दी करना चाहिए और पर्याप्त लोगों को इकट्ठा करना चाहिए। अगर हम और समय बर्बाद करते हैं तो हम फ्रंटलाइन खिलाड़ियों से पीछे रह जाएंगे। हालांकि जेंटल स्नो ने महसूस किया कि अथर्व एक विशेषज्ञ प्रतीत होता है, स्तरों के बारे में लोगों को भर्ती करने के तरीके और इस तरह वह एक विशेषज्ञ के रूप में संदर्भित किए जाने से बहुत दूर था। जहां तक अथर्व को अपने संघ में आमंत्रित करने का विचार था, वह अब मौजूद नहीं था। उनके ऑरोबोरोस ने केवल विशेषज्ञों को स्वीकार किया। समझ गया, झाओ युएरू अपने सामने तलवार चलाने वाले की ओर मुड़ा। थोड़े प्रतिशोध के साथ उसने सीधे कहा, डेटा बुरा नहीं है, लेकिन बहुत बुरा है, हमें तलवार चलाने वाला नहीं चाहिए। तलवारबाज अचानक बेसुध हो गया। वो कैसे नहीं देख सकता था कि झाओ युएरू का क्या मतलब है। इसके बाद उसने अपना सिर घुमाया और दूर स्थित अथर्व की ओर देखा, उसकी आंखों में घृणा भरी हुई थी। इस बीच अथर्व, जो कुछ भी नहीं जानता था कि क्या हुआ है, वर्तमान में डेथली फॉरेस्ट को सक्रिय कर रहा था। सिस्टम, कृपया सक्रियण कठिनाई का चयन करें। सिस्टम नॉर्मल हार्ड हेल। अथर्व ने बिना किसी हिचकिचाहट के नर्क को चुना। अचानक मौत के जंगल के सामने स्थानांतरण मार्ग बदल गया। यह सिल्वर ग्रे रंग से पिच ब्लैक में बदल गया। उसी समय एक झिलमिलाहट खोपड़ी जिसका मुंह चौड़ा था, अस्पष्ट रूप से देखा जा सकता था। इस बीच अथर्व की पार्टी के सभी सदस्यों को एक सूचना मिली। सिस्टम, आपने डेथली फॉरेस्ट का हेल मोड चुना है।
मृत्युदंड में 100 परसेंट की वृद्धि। अचानक पार्टी के सदस्यों के चेहरे घातक रूप से सफेद हो गए। मौत की सजा में 100 परसेंट की वृद्धि हुई। इसका मतलब यह नहीं है कि अगर वे कालकोठरी के भीतर मर गए तो वे अपने एक्सप का 20 परसेंट खो देंगे। उस एक्सप को बनाने के लिए एक या दो घंटे के प्रयास की आवश्यकता थी। भाई फेंग, आपने गलत चुना है। क्या हम सामान्य कालकोठरी में नहीं जा रहे हैं? ब्लैकी जल्दी से चला गया और एक अनुस्मारक फुसफुसाया। कुछ भी नहीं गलत है। यह हेल मॉड है। मैं यहाँ क्या कर रहा होता अगर यह नर्क मोड में गोता लगाने के लिए नहीं होता? अथर्व ने टोका। फोर्जिंग डिजाइनों के लिए ड्रॉप रेट बेहद कम था। यदि यह सामान्य मोड था तो वेयरवोल्फ फेट की ड्रॉप दर केवल एक परसेंट थी, हार्ड मोड में पाँच परसेंट और हेल मोड में तीस परसेंट था। हालांकि नॉर्मल मोड को हर दिन बिना किसी सीमा के साफ किया जा सकता है, लेकिन ऐसा करने के लिए किसके पास इतना समय होगा? इस बीच हार्ड मोड को दिन में केवल पांच बार ही साफ किया जा सकता था और फोर्जिंग डिजाइन के गिरने की संभावना भी बहुत अच्छी नहीं थी। जहां तक हेल मोड की बात है, इसे दिन में केवल एक बार ही साफ किया जा सकता था, लेकिन यह ऐसा मोड भी था जिसे इसके गिरने की सबसे अधिक उम्मीदें थीं। फिंग, भाई फिंग, तुम क्या कह रहे हो? मौत के जंगल की नरक विधा? हमारी पार्टी को ही देख लीजिए। नॉर्मल मॉड को भी क्लियर करना समस्याग्रस्त है, हेल मॉड का उल्लेख नहीं करना। ब्लैकी घबरा गया। इससे पहले वह कई एलीट पार्टियों को देख चुका था जो मरकर लौटी थी। इन लोगों ने जो कहा था उसके अनुसार डेथली फॉरेस्ट में राक्षस बेहद मजबूत थे। उनकी बुद्धि भी अत्यंत उच्च थी। लेवल चार या पांच तक पहुंचे बिना उन्हें हराना नामुमकिन था, इसलिए वे सब हार मानकर चले गए थे। अगर वे अब एक नर्क मोड़ काल कोठरी में प्रवेश करते हैं उनके जैसे नोब्स के साथ, तो यह वास्तव में नर्क में जा रहा होगा। आराम करना। अगर मैं निश्चित नहीं होता तो मैं भी ऐसा नहीं करता। अथर्व ने मुस्कुराते हुए आत्मविश्वास से कहा, ब्लैकी के कंधों को थपथपाया। ठीक है, फिर अंदर चलते हैं। अथर्व ने पहले प्रवेश करके पार्टी का नेतृत्व किया, उसके बाद ब्लैकी ने। चकित सिर के साथ अकेला हिम भी प्रवेश कर गया था। वह इस रास्ते पर अंत तक चलने के लिए तैयार था। शेष तीन के संबंध में वे काफी देर तक झिझकते रहे। बेहतर होगा कि हम अंदर जाएं। विशेषज्ञ पहले ही अंदर जा चुके हैं, तो हम लेवल एक नोब्स अभी भी किस चीज के लिए अनिच्छुक हैं? इसके अलावा हम डेथली फॉरेस्ट के हेल मॉड में प्रवेश कर रहे हैं। यहां तक कि इसका उल्लेख करना भी एक गौरव होगा, कोला ने प्रोत्साहित किया। अन्य दो ने महसूस किया कि यह समझ में आता है और वे भी कालकोठरी में चले गए। इस बीच जेंटल स्नो की पार्टी के सामने का इलाका पूरी तरह से खामोश था। लेवल दो के सभी खिलाड़ी दंग रह गए। वे न केवल चौंक गए बल्कि वज्रपात कर गए। एक स्तर दो एलीट पार्टी सामान्य मोड को भी साफ नहीं कर सकती थी, फिर भी एक पार्टी जिसमें मुख्य रूप से स्तर एक के खिलाड़ी शामिल थे, ने वास्तव में डेथली फॉरेस्ट के हेल मॉड को चुना था। बर्फ, क्या मैंने गलत देखा? वह हेल मॉड है, है ना? झाओ यूएरू ने पूछा। कोमल हिम ने सिर हिलाया, उसकी सुंदर आंखें टिमटिमाती खोपड़ी को निहारती रहती थीं। उसकी अभिव्यक्ति बेहद गंभीर हो गई। उस साथी ने खुद को निराश होने के लिए छोड़ दिया होगा, यह निर्धारित करने के बाद कि वह नॉर्मल मॉड को क्लियर नहीं कर सकता है, हेल मॉड में प्रवेश कर रहा है। हम देखेंगे कि वे एक पल में कैसे मृत हो जाते हैं।
झाओ यूएरू हंस पड़ा। हमारे पास उस तरह का समय नहीं है। चलो चलते हैं, हमने काफी लोगों को इकट्ठा कर लिया है। कोमल हिमपात ने घातक वन कालकोठरी की ओर जाने का मार्ग प्रशस्त किया। कालकोठरी की कठिनाई के लिए उसने सामान्य मोड का चयन किया। यदि सामान्य मोड में कोई समस्या नहीं होती तो वे बाद में हार्ड मोड में प्रवेश कर जाते। मौत के जंगल के कालकोठरी के भीतर एक अंधेरा और उदास जंगल था। समय समय पर ठंडी हवा चलती रहती है, जिससे व्यक्ति के शरीर में सिहरन पैदा हो जाती है। खुद अथर्व के अलावा उनकी पार्टी का हर सदस्य कालकोठरी के प्रवेश द्वार के चारों ओर कसकर खचाखच भरा हुआ था। वे इस डर से एक इंच भी नहीं हिले कि कहीं कोई राक्षस उनकी पार्टी का सफाया न कर दे। भाई फेंग, मैं अपनी पीठ से ठंडी हवा क्यों महसूस कर रहा हूँ? ब्लैकी ने चिंता से पूछा। ब्लैकी, आपको एक विशेषज्ञ के स्वभाव को सामने लाने की जरूरत है, तभी आपके पास एक बनने की संभावना होगी। यह सिर्फ नर्क विधा है। यहाँ राक्षसों के अलावा थोड़ी सी बुद्धि है, उनके युद्ध के तरीके थोड़े जटिल हैं और उनका हमला, रक्षा और एचपी थोड़ा अधिक है और कुछ नहीं है। ओह ठीक है, यहाँ कुछ और राक्षस भी हैं। कुछ देर सोचने के बाद अथर्व को लगा कि उसके पास जोड़ने के लिए और कुछ नहीं है। अचानक पार्टी के हर सदस्य ने अथर्व के प्रति तिरस्कार के भाव भेजे। कालकोठरी में गोता लगाते समय अटैक और एचपी में एक छोटा सा अंतर भी टीम को मिटा सकता है। जहां तक अथर्व का सवाल है, उन्होंने बस इतना ही समझाया था। इसके अलावा थोड़ी सी और बुद्धि से उसका क्या तात्पर्य था? उन्होंने गॉड्स डोमेन में राक्षसों के साथ लड़ाई से पहले अनुभव किया था। थोड़ी अधिक बुद्धि वाले राक्षसों के बारे में, यहां तक कि समान हमले और एचपी के साथ उनकी ताकत अभी भी एक या दो गुना बढ़ जाएगी। ठीक है, ठीक है, इन छोटी छोटी बातों पर ध्यान देना बंद करो। मैं थोड़ी देर में इस कालकोठरी की रणनीति समझाऊंगा, इसलिए बेहतर होगा कि आप लोग ध्यान से सुनें। यदि आप इसका पालन नहीं करते हैं तो आपका जीवन समाप्त हो जाएगा। कालकोठरी पर विजय प्राप्त करने की रणनीति समझाने के लिए तैयार अथर्व ने अपना हाथ हिलाया। अचानक अंधेरे और उदास जंगल से एक तेज हवा चली, जिससे पेड़ पागल हो गए। आओ आओ आओ। तेज हवा के बाद एक भयानक दहाड़ सुनाई दी, जो पूरे डेथली फॉरेस्ट में गूंज गया। अनगिनत पक्षी डर गए, आकाश में उड़ गए। ब्लैकी और अन्य लोग इस तरह की प्रभावशाली आभा से दंग रह गए। वे बीस वर्ष की आयु के आसपास के युवा थे। उन्होंने कभी भी किसी भी बड़ी कठिनाइयों का अनुभव नहीं किया था। जीवन या मृत्यु की स्थितियों से संयमित होने का तो कहना ही क्या। वे पहली बार इस तरह की फुफ्फुसभेदी दहाड़ का सामना कर रहे थे। जंगल में बाघ की पारंपरिक दहाड़ सुनने की तुलना में यह दहाड़ मानव हृदय के लिए कहीं अधिक चौंकाने वाली थी। यह बात है जिस पर हमें ध्यान देना चाहिए, अथर्व ने इस समय शांति से कहा। हेल मोड और हार्ड मोड के बीच सबसे बड़ा अंतर यही दहाड़ था। हालांकि इसका कोई विशिष्ट नाम नहीं था, लेकिन अथर्व के पिछले जीवन के खिलाड़ियों ने इसे नरक की दहाड़ करार दिया था। अथर्व की बातों ने अन्य सदस्यों को भ्रमित कर दिया। क्या यह सिर्फ दहाड़ नहीं थी? क्या ध्यान देना था? जब अथर्व ने सभी के तिरस्कारपूर्ण भावों को देखा तो वह मदद नहीं कर सका, लेकिन गंभीरता से कहा, सुनो तुम सब, हेल्स रोर उतना सरल नहीं है जितना आप सोचते हैं।
एक क्षण में आगे बढ़ते हुए मेरी मांगों का पालन करें। अगर कोई गलती करता है तो आपको तुरंत पार्टी से बाहर निकालने के लिए मुझे दोष न दें। अथर्व के इस तरह व्याख्यान देने से अन्य सभी सदस्य गंभीर हो गए। कोई भी पार्टी नहीं छोड़ना चाहता था। एक पल में कोला और मैं सामने चलेंगे। अकेला हिमपात आप बीच में चलते हैं और ओरेकल की रक्षा करते हैं। ब्लैकी आप और सुमोनर सबसे पीछे चलेंगे। याद रखें, आपको किसी भी गतिविधि की परवाह किए बिना फॉर्मेशन को तोड़ना नहीं चाहिए। मेरी आज्ञा के बिना किसी को भी पहले आक्रमण करने की अनुमति नहीं है। क्या तुम सब समझते हो? अथर्व ने एक बार पार्टी को गठन की मूल बातें समझाईं। अथर्व ने गार्डियन नाइट कोला को आगे चलने की अनुमति देने का कारण यह था कि उसने कोला को अपने सभी फ्री एबिलिटी पॉइंट्स को धीरज में जोड़ने दिया। उसका एचपी अब 310 अंक पर पहुंच गया। इतने एचपी के साथ कोला थोड़ी देर और अथर्व के बोझ को साझा करने का विरोध कर सकती थी। गॉड्स डोमेन के कालकोठरी अन्य आभासी वास्तविकता खेलों में कालकोठरी के विपरीत थे। कालकोठरी के भीतर स्वतंत्रता की डिग्री उच्च थी और कालकोठरी स्वयं बहुत बड़ी थी। यहाँ तक कि कुछ खिलाड़ी पार्टियां भी थीं जो एक भी बॉस से मिले बिना घंटों कालकोठरी में इधर उधर भटकती रहीं। हालांकि डेथली फॉरेस्ट उतना बड़ा नहीं था, फिर भी अंधेरे और उदास जंगल में खो जाना संभव था। अगर कोई खो जाना था। अथर्व केवल है कहना चाहता था। डेथली फॉरेस्ट का डरावना हिस्सा यह था कि जंगल में प्रवेश करने के बाद खिलाड़ी खो सकते थे। आखिरकार खिलाड़ी रहस्यमय तरीके से एक के बाद एक मरेंगे। अथर्व के पिछले जन्म में ऐसे अनगिनत खिलाड़ी थे जो जंगल में घुसे थे और बार बार इस तरह मरे थे, बिना किसी राक्षस की छाया से मिले। यदि उनका भाग्य अच्छा रहा और वे एक राक्षस से मिले तो परिणाम पार्टी पाया था। गिल्ड्स के कई विशेषज्ञों द्वारा किए जाने के बाद ही आखिरकार हर कोई डेथली फॉरेस्ट की भयानकता को समझ पाया। उन्होंने स्वीकार किया था कि यह एक भयानक कालकोठरी थी जिसे स्तर पांच तक पहुंचे बिना साफ करना असंभव था। जब शैडो गिल्ड लेवल पांच पर पहुंचा तो उन्होंने डेथली फॉरेस्ट में रास्ते खोजने के लिए सैकड़ों खिलाड़ियों को संगठित किया था। उन्होंने डेथली फॉरेस्ट के नक्शे की स्पष्ट समझ के लिए सैकड़ों लोगों की जान ली थी। पूरे डेथली फॉरेस्ट में छत्तीस रास्ते थे। हालांकि उनमें से केवल तीन ने पहले बॉस विली का नेतृत्व किया। ये तीन रास्ते कई खिलाड़ियों के जीवन के साथ प्रशस्त हुए। इन तीन में से दो रास्ते बेहद खतरनाक थे। पर्याप्त शक्ति के बिना मृत्यु ही एकमात्र परिणाम होगा। केवल एक ही रास्ता था जिसमें बहुत कम राक्षस थे। अथर्व के नेतृत्व में सभी लोग जंगल में चले गए। जैसे ही वे जंगल में दाखिल हुए, सभी को पता चला कि जंगल में कई रास्ते हैं। उन्हें नहीं पता था कि कौन सा सही रास्ता था। हालांकि अथर्व ने बिना किसी हिचकिचाहट के एक को चुना था। अपने आसपास के प्रति सतर्क रहते हुए बाकी सभी ने बारीकी से उसका अनुसरण किया। लगभग पांच मिनट चलने के बाद वे अपने पहले राक्षस से मिले। अचानक सभी लोग तनाव में रहने लगे। आवेग में काम मत करो, मेरी आज्ञाओं को सुनो, अथर्व जोर से चिल्लाया। उनके सामने केवल लेवल दो एलीट मॉन्स्टर नाइट रैबिट था। हालांकि कालकोठरी के मजबूत होने के कारण इसके हमले, रक्षा और एचपी सभी में बहुत वृद्धि हुई थी। इसका एचपी जबरदस्त 700 अंक था। कोला, तुम राक्षस को लुभाते हो। ओरेकल उपचार पर ध्यान दें।
बाकी सब मेरी आज्ञा के बिना आक्रमण शुरू मत करो, अथर्व ने तुरंत आदेश दिया। द गार्जियन नाइट कोला ने मुंह से लार पी ली। वह सावधानी से नाइट रैबिट की अटैक रेंज की ओर चला। बाकी सब बेहद घबराए हुए थे। हालांकि यह केवल एक स्तर दो अभिजात वर्ग था, वे वर्तमान में एक कालकोठरी के नर्क मोड में थे। हालांकि सभी की घबराहट शून्य थी। जैसे ही किसी व्यक्ति के कद वाले नाइट रैबिट ने कोला को देखा, वह तुरंत उस पर टूट पड़ा। कोला ने बहुत सफलतापूर्वक नाइट रैबिट को लुभाया था। इसके अलावा जब उसने लालच दिया तो वह घबराया नहीं। वह नाइट रैबिट के हमलों को रोकने के लिए अपनी ढाल का उपयोग करते हुए पीछे हट गया। हालांकि भले ही हर हमला ढाल पर हुआ, फिर भी नुकसान भयानक था, सिर्फ एक हिट से बयालीस नुकसान हुए। जब तक कोला पार्टी के सामने वापस आया, तब तक उसका एचपी पहले ही एक तिहाई गिर चुका था। ओरेकल, जिसका नाम ड्रोसी स्लॉथ था, अच्छी जागरूकता रखता था। जैसे ही कोला ने उनकी कास्टिंग रेंज में प्रवेश किया, उन्होंने उपचार करना बंद कर दिया था। हालांकि प्रत्येक हील कोला में केवल 24 एचपी जोड़ सकता था, कोला के एचपी को गिरने से रोकने के लिए यह पूरी तरह से पर्याप्त नहीं था। भाई फेंग, क्या हम अभी भी हमला नहीं कर रहे हैं? ब्लैकी थोड़ा नर्वस था। इस समय कोला का शेष एचपी अपने कुल के एक तिहाई हिस्से तक भी नहीं पहुंच पाया। ओरेकल को कालकोठरी में लाना पूरी तरह से एक गलती थी। हीलर जॉब्स के बीच ओरेकल्स में सबसे कमजोर उपचार क्षमताएं थीं। हालांकि चूंकि अथर्व ने ऐसा चुना था, ब्लैकी केवल इसे स्वीकार कर सकता था। अब जब उनका एमटी मौत के करीब था, तो यह अस्वीकार्य होगा अगर वे अभी भी हमला नहीं करते। पकड़ना, अथर्व ने दृढ़ता से कहा। समय धीरे धीरे बीतता गया। नाइट रैबिट के पंजे के हमलों को रोकने के लिए कोला ने लगातार अपनी ढाल का इस्तेमाल किया, जबकि उसका एचपी लगातार कम होता गया। कोला के पास केवल 20 परसेंट एचपी शेष था, फिर भी अथर्व ने अभी तक आक्रमण करने की आज्ञा नहीं दी थी। जब सभी ने सोचा कि अथर्व कोला को छोड़ना चाहता है, तो एक उड़ता हुआ तीर जंगल में घुस गया, जो सीधे पार्टी के ओरेकल ब्रूसी स्लॉथ पर निशाना साध रहा था। लोनली स्नो ने बिल्कुल भी प्रतिक्रिया नहीं दी थी क्योंकि नींद में डूबे स्लॉथ को सीधे उसकी छाती पर मारा गया था। 123 अंक का बहुत बड़ा नुकसान सामने आया। इस समय अथर्व चिल्लाया, सुस्ती, जीवन भुगतान का उपयोग करें। कोला को ठीक करने के लिए आपको जो नुकसान हुआ है उसका उपयोग करें। ब्लैकी, कोला को ठीक होने देने के लिए नाइट रैबिट को रोको। अकेला मेरे साथ आओ। हर कोई नाइट रैबिट पर हमला करता है। चंगाई के संबंध में भविष्यवाणी वास्तव में सबसे कमजोर थी। हालांकि ओरेकल में उच्च एचपी था, वे आसानी से एक शॉट नहीं होंगे। साथ ही ओरेकल के पास दो कौशल थे जब वे पहली बार शुरू हुए। एक जीवन प्रार्थना थी, जबकि दूसरी जीवन भुगतान थी। जीवन भुगतान उपयोगकर्ता द्वारा प्राप्त क्षति को अन्य खिलाड़ियों पर उपयोग किए जाने वाले उपचार में बदल सकता है। खेल के शुरुआती दौर में चिकित्सकों के पास कई कौशल या उपकरण नहीं थे।
ऐसी स्थिति के संबंध में डेथली फॉरेस्ट में प्रवेश करने पर ओरेकल को अन्य चिकित्सकों की तुलना में अधिक लाभ हुआ। यही कारण था कि अथर्व ने दैवज्ञ के ऊपर एक पुजारी चुनने का त्याग कर दिया था। अपना टुकड़ा खत्म करने के बाद अथर्व जंगल में भाग गया। क्या आपको लगता है कि मैं आपको भागने दूंगा? अथर्व ने जंगल से भागती काली छाया को देखते हुए ठंडेपन से कहा। पवन ब्लेड। सीधे आगे का पीछा करते हुए अथर्व प्रेत में बदल गया। अथर्व ने नाइट रैबिट पर किसी को हमला नहीं करने देने का कारण कोला को चारे के रूप में इस्तेमाल करना था। अथर्व पर्दे के पीछे छिपे काले हाथ को लुभाना चाहता था। हालांकि नाइट रैबिट भयानक लग रहा था, एक संभ्रांत पार्टी बिना किसी समस्या के एक बार में उनमें से दो या तीन तक का सामना कर सकती थी। हालांकि अथर्व के पिछले जीवन में स्तर पांच की संभ्रांत पार्टी का भी पार्टी सफाया होने का कारण अथर्व के सामने काली छाया थी। इस डार्क शैडो ने नाइट रैबिट को चारा के रूप में इस्तेमाल किया, जिससे खिलाड़ियों को उस पर हमला करने का लालच मिला। दूसरी ओर काली छाया मरहम लगाने वालों को पीछे से घात लगाएगी। जैसा कि नाइट रैबिट बाकी सभी पर कब्जा कर रहा था, मरहम लगाने वाले को बचाने का कोई रास्ता नहीं था। अंत में सभी की मृत्यु हो गई। डेथली फॉरेस्ट के अंदर अगर खिलाड़ियों ने इस साथी के साथ व्यवहार नहीं किया तो इसका परिणाम पार्टी वाइप होगा। विंड ब्लेड से बढ़ी हुई गति के साथ अथर्व ने जल्दी से अंधेरे छाया को पकड़ लिया। अथर्व ने तीन तलवारें लहराईं, जिससे काली छाया के आगे बढ़ने का रास्ता बंद हो गया। काली छाया जानती थी कि वह बच नहीं सकती। अथर्व के हमले को रोकने के लिए उसने तुरंत एक जोड़ी चाकुओं को खोल दिया। डांग डांग डांग। रसातल ब्लेड के साथ अथर्व की ताकत भयावह रूप से अधिक थी। उनके हमलों के कारण डार्क शैडो तीन कदम पीछे हट गया और प्रत्येक कदम पीछे हटने के बाद दस से अधिक की क्षति होगी। अंत में अंधेरे छाया ने चांदनी के नीचे अपनी आकृति प्रकट की। नाइट रेंजर विशेष अभिजात वर्ग, लेवल दो, एचपी एक हजार चार सौ अट्ठावन बटा एक हजार पाँच सौ। नाइट रेंजर को खदेड़ता देख अथर्व ने उसे मौका दिए बिना तुरंत एबिसल बाइंड का इस्तेमाल किया। नाइट रेंजर को बांधने के लिए नौ पिचकाली जंजीरें दिखाई दी, जिससे वह तीन सेकंड के लिए आगे नहीं बढ़ पाया और उसकी रक्षा एक सौ परसेंट कम हो गई। थंडरिंग फ्लैश काटना। इक्यासी अट्ठानवे एक सौ उन्नीस एक सौ चौबीस का हर्जाना सामने आया। जब दो कौशल उतरे तो भयानक मात्रा में क्षति दिखाई दी, जो नाइट रेंजर के एचपी का एक चौथाई भाग ले गई। नाइट रेंजर कितना भी सक्षम क्यों न हो, वह नौ जंजीरों के बंधन से मुक्त नहीं हो सका। वह केवल पूरे तीन सेकंड के लिए चुपचाप एक धड़कन सह सकता था। अथर्व अनियंत्रित था क्योंकि उसने नाइट रेंजर की छाती पर महत्वपूर्ण बिंदु के माध्यम से तलवार के वार के बाद तलवार के वार को भेजा। जब तक नाइट रेंजर बंधनों से मुक्त हुआ, तब तक उसका शेष एचपी 700 अंक से अधिक नहीं था। मनहूस इंसान नाइट रेंजर गुस्से में था। उसने अथर्व को आंधी की तरह अपने दो ब्लेडों से घेर लिया। इस समय लोनली स्नो ने आखिरकार पकड़ बना ली। उसके एक आरोप ने नाइट रेंजर को बेहोशी की हालत में प्रवेश करने का कारण बना दिया था। उसी समय नाइट रेंजर के आंधी जैसे ब्लेड को तोड़ दिया था। अथर्व ने मौका पाकर नाइट रेंजर की गर्दन काट दी। लोनली स्नो ने नाइट रेंजर पर अपनी बड़ी कुल्हाड़ी भी लहराई।
जब तक नाइट रेंजर जागा, तब तक उसके पास केवल एचपी का अवशेष बचा था। नाइट रेंजर ने लोनली स्नो की ओर अचानक उसके जुड़वा ब्लेड काट दिए, जिससे वह पीछे की ओर उड़ने लगा और चौंसठ नुकसान का सामना करना पड़ा। नाइट रेंजर ने अथर्व को घूरने के लिए अपना सिर घुमाया, एक बार फिर अपने जुड़वा ब्लेडों को लहराते हुए और क्षैतिज रूप से अथर्व की गर्दन पर वार किया। डांग! अथर्व ने पैरी का अपनी तलवार से इस्तेमाल किया। नाइट रेंजर को जवाबी कार्रवाई का कोई मौका दिए बिना अथर्व ने रेंजर को उठा लिया और उसे वापस फेंक दिया। फिर अथर्व ने नाइट रेंजर को खत्म करते हुए कुछ तलवारों से हमला किया। अथर्व ने आसानी से गिराए गए दो सामानों को उठाया, फिर तुरंत मदद के लिए कोला के स्थान की ओर भागा। अथर्व के फुर्तीले कौशल को देखकर लोनली स्नो बगल में लेटे लेटे गूँगा हो गया। उसका दिल सदमे से भर गया। लोनली स्नो साथ देने के लिए अथर्व का पीछा करना भी भूल गई थी। राक्षसों को मारने का भी कोई उपाय था। जब तक अथर्व पार्टी में वापस आया, एलीट नाइट रैबिट के पास केवल एक तिहाई एचपी शेष था। सभी ने ठीक से समन्वय किया था। कोला अकेले मोर्चे पर टिकी रही, जबकि अन्य ने सख्ती से नुकसान पहुँचाया। हालाँकि एग्रो को नियंत्रित करने के लिए ब्लैकी ने पागलों की तरह नुकसान नहीं पहुँचाया। इसके बजाय उसने नाइट रैबिट को पिन करने के लिए एविल व्हिप का इस्तेमाल किया, जिससे कोला को कुछ सांस लेने की जगह मिली। कोला का प्रदर्शन भी बहुत अच्छा था। उसने राक्षस को लगातार ढेर किया और एग्रो पर भी उसका अच्छा नियंत्रण था। कोला नौसिखिया के स्तर पर नहीं था, लेकिन विशेषज्ञ बनने से पहले अभी भी एक लंबी सड़क थी। कोला हमेशा अपनी शील्ड से ब्लॉक करने की कोशिश मत करो। अन्य आभासी वास्तविकता खेलों की तरह किसी हमले को रोकना आवश्यक नहीं है। हमले से बचने के लिए आप चकमा भी दे सकते हैं। इस तरह आप मरहम लगाने वाले पर तनाव कम कर सकते हैं। बाकी सभी के लिए अपने हमलों को लक्ष्य पर केंद्रित करें। केवल बेतरतीब ढंग से हमला न करें, अपने हमलों को जंगली खरगोश के पंजे या अन्य कमजोर बिंदुओं पर लक्षित करें। इस तरह आप एंटी पर बहुत अधिक बोझ कम कर सकते हैं। अथर्व सीधे तौर पर कोला की मदद करने नहीं गया, बल्कि उसने सभी को राक्षसों से लड़ना सिखाया। यदि सभी भगवान के डोमेन को एक पारंपरिक खेल के रूप में मानते हुए संघर्ष करते हैं तो परिणाम विनाशकारी होंगे। ऐसा इसलिए था क्योंकि दी गई चंगाई आमतौर पर प्राप्त क्षति की भरपाई करने में सक्षम होने से बहुत दूर थी। कुछ पार्टियाँ एक अतिरिक्त मरहम लगाने वाली होंगी। हालाँकि इससे नुकसान अपर्याप्त होगा, परिणाम अभी भी एक पार्टी वाइप था। खेल शुरू होने के कई महीनों बाद खिलाड़ियों को धीरे धीरे गॉड्स डोमेन में युद्ध शैली की आदत हो गई। खिलाड़ी तब उतने प्यारे और सरल नहीं होंगे जितने अब थे। अथर्व अपने भविष्य के वर्कशॉप की नींव बनाने के लिए सभी को साधना चाहता था। तो स्वाभाविक रूप से उन्हें इन लोगों को पहले भगवान के डोमेन की युद्ध शैली सीखने की जरूरत थी। सभी ने सोचा कि अथर्व भी एक नासमझ था, इसलिए उन्होंने अपने दिल में थोड़ा असंतोष रखा। विशेषज्ञ ने कुछ नहीं कहा तो उसके जैसा नोब आउट कमांड क्यों दे रहा था? हालाँकि अथर्व की बातें समझ में आ रही थीं, इसलिए उन्होंने अब भी सचेत रूप से वैसा ही किया जैसा अथर्व ने कहा था। कोला ने भी अपनी युद्ध शैली को बदलना शुरू कर दिया था। वह अब हमलों को सख्ती से रोकने के लिए अपनी ढाल का उपयोग नहीं कर रहा था। इसके बजाय वह एक कदम पीछे हट गया जब जंगली खरगोश ने अपना हमला शुरू किया, जिससे बचने का मौका मिला।
हालाँकि कोला को अभी भी अधिकांश समय अवरुद्ध करने के लिए अपनी ढाल का उपयोग करने की आवश्यकता थी, फिर भी इसने मरहम लगाने वाले पर बोझ को बहुत कम कर दिया था। इस तरह के बदलाव ने नाइट रैबिट को मारना और भी आसान बना दिया। लेवल एक के कुछ नौजवान भी थोड़े हैरान थे। अथर्व के प्रति उनकी राय में कुछ बदलाव आया। अथर्व उतना असहनीय नहीं था जितना उन्होंने उसके होने की कल्पना की थी। इस स्थिति में अथर्व केवल मुस्कुराया। उन्हें उनके विचारों की तनिक भी परवाह नहीं थी। अथर्व को उसके प्रदर्शन को देखकर ही लगा कि कोला काफी अच्छा है। हालाँकि दस साल बाद कोला पहले दर्जे का विशेषज्ञ था, लेकिन वह अभी भी उस बिंदु से बहुत दूर था। यदि यह एक विशेषज्ञ एमटी होता तो वे पीछे नहीं हटते, बल्कि बिना हिलेडुले हमले को चकमा देने का विकल्प चुनते। ऐसा निर्णय इसलिए था क्योंकि यदि मैट्रिक टन चलता है तो मॉन्स्टर भी गति करेगा। यह स्थिति लंबी दूरी के नुकसान के डीलरों के लिए परेशानी का कारण बनेगी, जिसके परिणामस्वरूप बहुत अधिक नुकसान होगा। हालाँकि इस तरह की तकनीक के लिए युद्ध में अनुभव और निपुण प्रतिक्रियाओं वाले शरीर की आवश्यकता होती है। कोला को अभी भी बहुत प्रशिक्षण की आवश्यकता है। एलीट नाइट रैबिट पल भर में गिर गया। इसने बेर्सकर्स वर्लविंड स्लैश के लिए एक कौशल पुस्तक गिरा दी। इसने तीन कॉपर भी गिराए। हर कोई नर्क मोड़ की गिरावट दर से चकित हुए बिना नहीं रह सका। एक संभ्रांत राक्षस को मारने के ठीक बाद एक कौशल पुस्तक गिरा दी गई। यदि वे दस से अधिक संभ्रांत राक्षसों को मारते हैं तो क्या वे दस से अधिक कौशल पुस्तकें प्राप्त नहीं कर पाएँगे? यह ज्ञात होना चाहिए कि कौशल पुस्तकें अत्यंत दुर्लभ थीं और यहाँ तक कि एक सामान्य कौशल भी एक रजत के लिए बेच सकता था। अथर्व स्वाभाविक रूप से उनके विचारों को जानता था। हालाँकि नर्क मोड में भी इतनी अधिक गिरावट दर नहीं थी। यह हार्ड मोड से तीन से चार गुना ही था। बाद में अथर्व ने बवंडर स्लैश को बेवकूफ लोनली स्नो पर पारित किया, फिर उसने कोला को लेवल एक bronze defensive plate armour pass किया, नाइट रेंजर ने कवच गिरा दिया। इन मदों से पार्टी की ताकत थोड़ी बढ़ी। रक्षात्मक प्लेट कवच प्राप्त करने के बाद कोला का मुँह बंद नहीं हो सका। उन्होंने जल्दी से इसके लिए अथर्व का शुक्रिया अदा किया। इस ब्रॉन्ज प्लेट आर्मर से न सिर्फ कोला का डिफेंस चौदह पॉइंट बढ़ गया था, बल्कि उसका एचपी भी 350 पॉइंट हो गया था। अथर्व और ब्लैकी के अलावा दृश्य पर मौजूद सभी ईर्ष्या से भरे हुए थे। कांस्य उपकरण एक विशेषज्ञ की पहचान थी। कालकोठरी के बाहर कांस्य उपकरण का एक टुकड़ा प्राप्त करना असंभव था, भले ही आपने इसके लिए भीख मांगी हो। और यह उपकरण अथर्व ने अकेले प्राप्त किया था। फिर भी अथर्व ने बिना किसी झिझक के कोला को दे दिया। अथर्व के प्रति सभी की राय काफी बदली हुई थी। उन्हें लगा कि पार्टी का ऐसा नेता बिल्कुल भी बुरा नहीं है। अथर्व अन्य पार्टी नेताओं के विपरीत थे जो उपकरण गिराए जाने पर खुद को प्राथमिकता देते थे। कांस्य उपकरण के रूप में इसे एक अस्थायी पार्टी सदस्य को देना भूल जाइए, जरूर अपने पास रखेंगे। बाद में जैसे जैसे वे आगे बढ़े, सभी ने अथर्व का अनुसरण किया। हालाँकि अंधेरा और उदास जंगल डरावना था, फिर भी हर कोई उतना नर्वस नहीं था जितना कि एक उत्तेजक लड़ाई से गुजरने से पहले। समय समय पर एक या दो गश्ती एलीट नाइट खरगोश उनके सामने दिखाई देंगे और वे इसका त्वरित जवाब भी देंगे। जब दो नाइट रैबिट होते तो कोला उनमें से एक को टैंक में डाल देता, जबकि अथर्व और लोनली स्नो भागकर दूसरे को मार डालते।
जहाँ तक रंगे हुए खिलाड़ियों की बात है तो वे अथर्व के सामने नाइट रैबिट पर हमला करने को प्राथमिकता देंगे। नाइट रैबिट का 700 एचपी भयंकर बमबारी के तहत जल्दी से चला जाएगा। बाद में पार्टी ने कोला का समर्थन किया और दूसरे नाइट रैबिट को समाप्त कर दिया। कुछ ही पलों में दो नाइट रैबिट नहीं रहे। इस प्रक्रिया के साथ मरहम लगाने वालों के लिए एक कौशल पुस्तक पुनर्स्थापना भी बंद हो गई। स्किल में दो सेकंड का कास्ट टाइम था। ओरेकल्स द्वारा सीखे जाने पर कौशल तुरंत सैंतीस एचपी को पुनर्स्थापित कर सकता है। यह जीवन प्रार्थना से कहीं बेहतर था। यह जीवन प्रार्थना के समान कूलडाउन को साझा नहीं करता था, इसलिए एलीट नाइट रैबिट्स द्वारा पूरी तरह से होने वाले नुकसान को नकारने के लिए दोनों का समन्वय में उपयोग किया जा सकता है। नींद में डूबे स्लॉथ ने लगातार अथर्व और पार्टी के अन्य सदस्यों को कौशल पुस्तक सीखने देने के लिए धन्यवाद दिया। कालकोठरी को जीतने के लिए पुनर्स्थापना एक अत्यंत महत्वपूर्ण कौशल था। यदि इसे बाहर बेचा जाता तो यह कम से कम दो या तीन चांदी के सिक्कों के लिए जा सकता था। बुरा मत मानो। कौशल पुस्तकों का उपयोग किया जाना है। चलो आगे बढ़ते हैं। जवाब देते ही अथर्व मुस्कुराया। एओई अटैक स्किल बुक्स के अलावा हीलर क्लास स्किल बुक्स सबसे महँगी और दुर्लभ थीं। हालाँकि डेथली फॉरेस्ट एक कालकोठरी थी जिसका मतलब खिलाड़ियों को भगवान के डोमेन में अपनी नींव बनाने देना था। हेल मॉड में बुनियादी उपचार कौशल के लिए गिरावट की दर बहुत अधिक थी। अथर्व के पिछले जीवन में उसने एक बार डेथली फॉरेस्ट के हेल मॉड में प्रवेश करने के बाद ही चिकित्सा कौशल की चार पुस्तकें प्राप्त की थीं। मूल्यवान नहीं समझा जाता था। एक घंटे से अधिक समय के बाद अथर्व की पार्टी एक समतल घास के मैदान में पहुँची। वे अंत में कालकोठरी के पहले मालिक से मिले थे। विली सरदार पद। स्तर तीन। एचपी छह हजार। विली एक खूंखार नाइट रैबिट था। इसकी ऊंचाई दो लोगों जितनी थी और तेज स्टील के पंजे ने इसके पंजे को सजाया। इन पंजों को ताज़ा खून की दावत बनाना पसंद था और जो लोग इसके द्वारा पकड़े जाते थे, वे टुकड़े टुकड़े हो जाते थे, खून की नदी बन जाते थे। यह अज्ञात था कि इन पंजों के नीचे कितने खिलाड़ियों की भीषण मौत हुई थी। विली से कुछ ही दूरी पर सात संभ्रांत रात्रि खरगोश पहरे पर थे। ये सातों खरगोश एक दूसरे के काफी करीब थे। जब तक उनमें से एक पर हमला होता, दूसरे जंगली खरगोश भी दौड़ पड़ते। बॉस को आकर्षित करने की भी काफी संभावना थी। यहाँ तक कि अगर यह अथर्व होता तो वह सात नाइट रैबिट्स का सामना करने में सक्षम नहीं होता, अकेले बॉस सहित। हालाँकि अगर उन्होंने सात रात के खरगोशों को खत्म नहीं किया तो उनके पास बॉस पर हमला करने का कोई रास्ता नहीं था। भाई फेंग, अब हमें क्या करना चाहिए? इस स्थान पर बहुत अधिक नाइट रैबिट हैं। खेल हमें कोई मौका नहीं दे रहा है। ब्लैकी बहुत चिंतित थी। बॉस भले ही उनके सामने थे, लेकिन सिस्टम ने उन पर ऐसा हाथ फेरा था। यह कठिनाई बहुत बड़ी थी। कोई आश्चर्य नहीं कि यह एक नर्क मोड़ कालकोठरी थी। पूर्ण शक्ति के बिना पार करना असंभव था। सिस्टम की सेटिंग ने भी सभी को नाराज कर दिया। सात संभ्रांत रात्रि खरगोशों को कौन रोक सकता है?
यहाँ तक कि एक लेवल पांच गार्जियन नाइट भी ऐसा नहीं कर पाएगा। तुम सब उस चट्टान के पीछे मेरी प्रतीक्षा कर रहे हो। कोला, राक्षस को प्राप्त करने के लिए तैयार हो जाओ। बाकी सभी को मेरी आज्ञा के बिना हमला करने की अनुमति नहीं है। अथर्व ने पास में एक बड़ी चट्टान की ओर इशारा किया। अथर्व स्वाभाविक रूप से जानता था कि यहाँ सात संभ्रांत रात के खरगोश थे। सभी ने अथर्व की आज्ञा का बिना किसी प्रश्न के पालन किया। यहाँ रास्ते में जितने भी राक्षसों को उन्होंने मारा था, वे सफलता के लिए अथर्व की आज्ञा पर निर्भर थे। उन्होंने बहुत सारे नाइट रैबिट्स को मार डाला और सभी ने कांस्य उपकरण के एक या दो टुकड़े प्राप्त किए। ब्लैकी के पास कांस्य उपकरण के पांच टुकड़े भी थे। उनकी पार्टी की ताकत निश्चित रूप से अन्य अभिजातीय दलों को पार कर गई है। ऐसी उपलब्धि का श्रेय अथर्व की आज्ञाओं को जाता है। जहां तक अथर्व का सवाल है, वह सात नाइट रैबिट्स से चालीस गज की दूरी पर दौड़कर गया था। वह चुपचाप झाड़ियों के भीतर छिप गया, रात के खरगोशों की हर हरकत पर नजर रखता था। सभी समझ गए कि अथर्व राक्षसों को लुभाने की कोशिश कर रहा है। हालांकि सात रात के खरगोश एक दूसरे के बहुत करीब थे। अथर्व तलवारबाज था। उसके पास लंबे समय तक हमला करने की कोई क्षमता नहीं थी, इसलिए वह राक्षसों को कैसे लुभा सकता था। समय धीरे धीरे बीतता गया। हर कोई बेहद चिंतित था। अगर अथर्व गलती से फेल हो गए तो यह पार्टी वाइप होगा। हालांकि अथर्व शांत था। दूर रात के खरगोशों को देखते हुए वह एक इंच भी नहीं हिला। इस समय एक ठंडी हवा चली। पेड़ों पर एक मरा हुआ पत्ता उड़ता हुआ भेजा गया। मृत पत्ते को नाइट रैबिट की ओर मंडराता देख अथर्व ने अपने बगल में एक छोटा सा पत्थर उठा लिया। धीरे से उसने पत्थर ऊपर फेंका। जिस दिशा में पत्थर उड़ गया वह बॉस के निकटतम नाइट रैबिट की ओर था। खत्म हो गया। सब समझ गए कि इसका क्या परिणाम होगा। यह निश्चित रूप से एक बॉस और सात रात के खरगोशों का एक संयोजन होगा जो उन्हें रक्त बलिदान में बदल देगा। जिस क्षण पत्थर नाइट रैबिट से टकराने वाला था, मृत पत्ता पत्थर और नाइट रैबिट के बीच में रुक गया। पत्थर मृत पत्ती से टकराया और नाइट रैबिट पर टूट पड़ा। रात का खरगोश अचानक अपने चारों ओर देखने के लिए मुड़ा, केवल एक पत्ता खोज रहा था। हालांकि एक पत्ता टकराने से इतना दर्द कैसे हो सकता है? इसके बाद नाइट रैबिट ने अपनी इकाई को परिवेश का निरीक्षण करने के लिए छोड़ दिया। यह लक्ष्यहीन रूप से इधर उधर देखता था, यह नहीं जानता था कि यह क्या खोजने की कोशिश कर रहा है। यह अनजाने में अपनी इकाई से बीस गज की दूरी पर चला गया था और यह अभी भी आगे और आगे बढ़ रहा था। बहुत धर्मी लोनली स्नो चिल्लाए बिना नहीं रह सका। उसकी आंखें अपने सॉकेट से लगभग बाहर निकल चुकी थीं। बाकी सभी ने भी गूंगेपन से सिर हिलाया था। नाइट रैबिट को मारने के दौरान मृत पत्ती को मारने के लिए किस तरह के सटीक निर्णय और उद्देश्य की आवश्यकता थी और इस तरह नाइट रैबिट की नफरत को भ्रमित कर दिया, जिससे वह अपने लक्ष्य को आंख बंद करके देख सके। इसे परम कौशल कहना भी अतिशयोक्ति नहीं थी। क्या अथर्व सच में नोब था? वह उन्हें मूर्ख बनाने के लिए यहाँ कुछ जुआ खेलने का देवता नहीं हो सकता है, है ना? समोनर, बाकी आप पर निर्भर है। अथर्व चट्टान के स्थान पर चला गया। उसने सुमोनर की ओर देखा, मुस्कुराते हुए बोलते हुए उस व्यक्ति के कंधों पर ताली बजाई। अथर्व की टिप्पणी सुनकर सुमोनर ग्लूटोनस माउस अचानक घबरा गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अथर्व उससे क्या करवाना चाहता है।
यदि उसने खराब प्रदर्शन किया होता और परिणामस्वरूप उसे पार्टी से निकाल दिया जाता तो वह तब तक पछताता रहता जब तक वह मर नहीं जाता। इस समय के दौरान एक अच्छी पार्टी को खोजना मुश्किल था, एक पार्टी का उल्लेख नहीं करना जिसका नेतृत्व विशेषज्ञ कर रहे थे। भीख मांगने पर भी ऐसी पार्टी में शामिल होना असंभव था। आराम करो, मैं तुम्हें कुछ भी खतरनाक नहीं करने दूंगा। आपको बस एक फ्लेम स्प्राइट को बुलाना है और मेरे निर्देशों का पालन करना है। आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है, अथर्व ने मुस्कुराते हुए कहा। ग्लूटोनस माउस की नसों को थोड़ा कम करने की कोशिश कर रहा था। वर्तमान में समन्स मजबूत नहीं थे, मुख्य रूप से उनके कौशल की अक्षमता के कारण। एक सुमोनर के हमले का तरीका मुख्य रूप से उनके सम्मानित प्राणियों पर निर्भर करता था, जबकि उनका सामान्य हमला कम नुकसान वाली मैजिक बुलेट था। हालांकि भयानक कौशल वाला एक सम्मनर वन मैन आर्मी बन सकता है। यह सुमोनर्स के लिए विशेष रूप से सच था जो शक्तिशाली तात्विक जीवों को बुला सकते थे। वे संभ्रांत राक्षसों को मार सकते थे जैसे कि वे बस खेल रहे हों। पार्टी के नेता, निश्चिंत रहें, मैं इसे जरूर करूंगा, पेटू चूहे ने जोर से कहा। उसका स्वर आदर से भर गया। वह एक छात्र की तरह था जो अपने शिक्षक से मिला था। बाकी सभी लोग उस चट्टान से खुद को दूर कर लें, उससे बीस गज की दूरी सबसे अच्छी होगी। अन्य राक्षसों को लुभाने के लिए ध्यान न दें, शफेंग ने मुड़कर पार्टी के अन्य सदस्यों से कहा। हाँ, पार्टी नेता, पार्टी के अन्य सदस्यों ने जोर से जवाब दिया। उनके मौजूदा तेवर पहले से बिल्कुल अलग थे। अथर्व सभी के प्रदर्शन से थोड़ा चौंक गया। उनमें से प्रत्येक एकाएक इतना आज्ञाकारी क्यों हो गया? हालांकि अथर्व को यह नहीं पता था कि अभी अभी उसने जो एक पत्थर फेंका है उससे सभी को झटका लगा है। वे अथर्व की पत्थर फेंकने की तकनीक की प्रशंसा से भर गए। ऐसा कौशल और सटीकता निश्चित रूप से एक सामान्य व्यक्ति नहीं कर सकता था। पेशेवर खिलाड़ी भी ऐसा करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। बलवान की पूजा एक खेल के भीतर एक आम दृश्य था। ये लेवल एक नोब्स कोई अपवाद नहीं थे। इस वक्त अथर्व को हर कोई जिस नजर से देखता था वह बिल्कुल अलग थी। पहले उन्हें केवल यही लगता था कि अथर्व एक अच्छा सेनापति है। हालांकि अब अथर्व एक शक्तिशाली व्यक्ति था जिसकी वे पूजा करते थे। उनमें अथर्व के प्रति श्रद्धा का भाव क्षीण हो गया था। बगल में खड़े होकर ब्लैकी ने लोनली स्नो के कंधों पर ताली बजाते हुए गर्व से कहा, यह कैसा है? भाई फेंग का अनुसरण करना बुरा नहीं है, है न? लोनली स्नो ने अथर्व का अनुसरण करने के लिए किए गए निर्णय के लिए खुशी मनाते हुए चुपचाप अपना सिर हिलाया। अथर्व निश्चित रूप से बीटा टेस्टर विशेषज्ञ थे। पर्याप्त अनुभव और अभ्यास के बिना ऐसी तकनीकों को पूरा करना असंभव था। केवल एक बीटा टेस्टर ही ऐसा कर सकता है। हाँ हाँ हाँ, आप भविष्य में क्या करने की योजना बना रहे हैं? ब्लैकी ने अचानक पूछा। उसने लोनली स्नो के बारे में विचार पैदा करना शुरू कर दिया। ब्लैकी अपने वर्कशॉप के लिए लोनली स्नो का शिकार करना चाहते थे, भले ही वर्कशॉप अभी भी मौजूद नहीं थी। कोला के उनके साथ जुड़ने की एक सौ परसेंट संभावना थी, लेकिन लोनली स्नो की अभी भी इस दिशा में आगे बढ़ने की कोई योजना नहीं थी। भविष्य लोनली स्नो ने इसके बारे में पहले कभी नहीं सोचा था। वह एक औसत खिलाड़ी थे। उसकी कोई बड़ी महत्वाकांक्षा नहीं थी, वह केवल गेम खेलकर कुछ पैसे कमाना चाहता था। उन्होंने ईमानदारी से कहा, मैंने पहले कभी इस पर विचार नहीं किया। मैं देख रहा हूं कि आपकी तकनीकें काफी अच्छी हैं।
आप अभी हमारे साथ क्यों नहीं जुड़ते? ब्लैकी ने बेपरवाही से पूछा। वास्तव में ब्लैकी के सवाल के बाद लोनली स्नो को अपने भविष्य की चिंता थी। वह नहीं जानता था कि वह कहाँ जाना चाहता है। अगर वह किसी विशेषज्ञ के साथ पार्टी कर सकता है तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता। बिल्कुल। हालाँकि हमें अभी भी आपके भविष्य के प्रदर्शन को देखने की आवश्यकता है। हम केवल लोगों को ही स्वीकार नहीं करते हैं, विशेषज्ञ होने का नाटक करते हुए ब्लैकी ने गर्व से कहा। धन्यवाद भाई ब्लैक, लोनली स्नो ने खुशी से जवाब दिया। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसकी किस्मत इतनी शानदार होगी कि एक विशेषज्ञ की नज़र उस पर पड़ जाएगी। लोनली स्नो को सहमत देखकर ब्लैकी ने राहत की सांस ली। वर्तमान में ब्लैकी सिर्फ़ एक लोमड़ी थी जो बाघ बनने का नाटक कर रही थी। वह भगवान के क्षेत्र में अथर्व की ज़्यादा मदद नहीं कर सका, लेकिन फिर भी वह प्रशासन के संबंध में मदद कर सकता था। इस समय उनके वर्कशॉप की छाया तक नहीं थी। सोलह हज़ार क्रेडिट का कर्ज भी था। कार्यशाला के सदस्यों में केवल अथर्व और स्वयं शामिल थे। यह निश्चित रूप से इतिहास की सबसे घटिया कार्यशाला थी। अगर यह दूसरों को पता चलता तो वे निश्चित रूप से घूमते और निकल जाते। अब ब्लैकी लोगों को अपनी वर्कशॉप में शामिल होने के लिए लुभाने के लिए केवल एक विशेषज्ञ होने का ढोंग कर सकता था। इस समय अथर्व वर्तमान में सुमोनर को ऑपरेशन की सामग्री समझा रहा था। ऑपरेशन ग्लूटोनस माउस को अपने फ्लेम स्प्राइट को नियंत्रित करके शेष छह नाइट रैबिट्स को लुभाने देना था। क्योंकि नाइट रैबिट जो बॉस के सबसे करीब था, अब नहीं था, अन्य नाइट रैबिट को लुभाने से बॉस आकर्षित नहीं होगा। वे राक्षसों को आसानी से लुभा सकते थे। फ्लेम स्प्राइट बेहद कमज़ोर था। इसका एचपी केवल पंद्रह अंकों का दयनीय था और यह एक ही हिट में मर जाएगा। हालाँकि इसकी मूवमेंट स्पीड बेहद तेज थी। इसके बेहद छोटे आकार में जोड़ दें तो इसे हिट करने की कोशिश करना एक मुश्किल काम होगा। ऑपरेशन शुरू करो। माउस चट्टान के चारों ओर चक्कर लगाते समय चार गज या उससे अधिक की दूरी बनाए रखना याद रखें, अथर्व ने एक बार फिर याद दिलाया। ग्लूटोनस माउस ने सिर हिलाया। सावधानी से उसने छह रात के खरगोशों को लुभाने के लिए फ्लेम स्प्राइट को नियंत्रित किया। जब स्प्राइट ने 35 गज की दूरी में प्रवेश किया तो निकटतम एलीट नाइट रैबिट ने फ्लेम स्प्राइट की खोज की। अचानक इसने अपने शरीर को चारों ओर घुमाया और फ्लेम स्प्राइट की ओर दौड़ा। दूसरे नाइट रैबिट भी साथ दौड़ते हुए आए। रात के खरगोशों को चारा लेते देख ग्लूटोनस माउस ने तुरंत फ्लेम स्प्राइट को नियंत्रित किया और भाग गया। सिक्स नाइट रैबिट तेज़ी से पीछा कर रहे थे, लेकिन उनकी गति फ्लेम स्प्राइट के लिए कोई मुकाबला नहीं कर सकती थी। एक पल में फ्लेम स्प्राइट बड़ी चट्टान के नीचे आ गया था। इसने छह रात के खरगोशों को लुभाया था और बड़ी चट्टान के चारों ओर चक्कर लगाना शुरू कर दिया था। दूसरी तरफ़ कोला ने नाइट रैबिट को पहले ही परेशान कर दिया था जिसने अपनी यूनिट छोड़ दी थी। कोला ने ब्लॉक करने और अपने नए कौशल, डिवाइन स्ट्राइक का उपयोग करने के बीच अदला बदली की। कांस्य उपकरण के दो टुकड़ों के प्रभाव से डिवाइन स्ट्राइक के एक हिट से 26 नुकसान हुए थे। यह एक सामान्य हड़ताल के कारण हुए 11 या 12 नुकसान की तुलना में बहुत अधिक था। साथ ही दैवीय हड़ताल का घृणा बढ़ाने का अतिरिक्त प्रभाव था। एग्रो को पकड़ना बहुत आसान हो गया। नाइट रैबिट को कुछ ही पल में मार दिया गया। इसने पाँच कॉपर गिराए। इसके बाद नाइट रैबिट को संभाला गया। केवल छह नाइट रैबिट जो बड़ी चट्टान के चारों ओर चक्कर लगाते रहे, रह गए। मैं रात के खरगोशों को लुभाऊँगा।
कोला, राक्षस को खींचने पर ध्यान दो। अथर्व ने एक और छोटा पत्थर उठाया और उसे पीछे भाग रहे नाइट रैबिट पर फेंक दिया। नाइट रैबिट ने अपनी खोपड़ी पर वार करने के बाद उसे रगड़ा। खरगोश ने मुड़कर देखा तो अथर्व ने पत्थर फेंका था। रात का खरगोश अचानक क्रोधित हो गया। वह अपने शक्तिशाली पैरों से पागलों की तरह अथर्व की ओर लपका। अन्य नाइट रैबिट के रूप में वे अभी भी उत्साह से फ्लेम स्प्राइट का पीछा कर रहे थे, अपने एक साथी के लापता होने की सूचना देने में विफल रहे। इसे प्राप्त करें, नाइट रैबिट को देखकर पार्टी से केवल 20 गज की दूरी पर अथर्व ने आज्ञा दी। कोला नाइट रैबिट के सिर की ओर एक दैवीय प्रहार भेजकर आगे बढ़ा। नाइट रैबिट का लक्ष्य तुरंत बदल गया, उसने अपने पंजों को कोला की खोपड़ी की ओर बढ़ाया। हालाँकि कोला ने अपने शरीर को बगल में चकमा देकर तुरंत प्रतिक्रिया दी थी। हमले से बचने के बाद कोला ने सजा का उपयोग करना जारी रखा। इस कौशल ने कोला के प्रति नाइट रैबिट की नफरत को एक बार और मज़बूत कर दिया था। हर कोई आग पर ध्यान केंद्रित करें। कोला के प्रदर्शन को देखकर अथर्व ने मन ही मन तालियाँ बजाईं। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि कोला की सीखने की क्षमता इतनी महान होगी। दस से अधिक लड़ाइयों से गुजरने के बाद उसे पहले ही नाइट रैबिट के हमले के पैटर्न के बारे में पता चल गया था। कोई आश्चर्य नहीं कि वह दस साल बाद पहले दर्जे के गिल्ड के कोर एमटी थे। उनकी क्षमता असीमित थी। कोला के सामने नाइट रैबिट 20 सेकंड के भीतर गिर गया था। इसने स्वॉर्ड्समैन डबल चॉप के लिए एक कौशल पुस्तक भी गिरा दी थी। अथर्व ने तुरंत इसे बिना किसी आपत्ति के सीख लिया। डबल चॉप एक्शन टाइप। आवश्यकता है तलवार। स्तर एक। प्रवीणता शून्य बटा तीन सौ। तेज़ी से दो बार नुकसान का सौदा करता है। तलवार का हर बार 120 परसेंट प्लस पंद्रह नुकसान पहुंचाता है, ब्लीडिंग प्रभाव को भी 20 परसेंट बढ़ाता है। 10 सेकंड की अवधि। अधिकतम पाँच बार ढेर हो जाता है। कूलडाउन आठ सेकंड। इस कौशल पुस्तक ने अथर्व की विस्फोटक शक्ति को बहुत बढ़ा दिया था। जहाँ तक कौशल के अभ्यस्त होने की समस्या थी, अथर्व के लिए यह कोई समस्या नहीं थी। एक तलवारबाज के रूप में दस साल तक खेलने के बाद अयूब से संबंधित कौशल अथर्व की हड्डियों में गहराई से समा गए थे। जब तक अथर्व के पास इन कौशलों की पकड़ है, तब तक वह उन्हें उनकी सबसे बड़ी क्षमता तक उपयोग करने में सक्षम होगा। अथर्व ने एक के बाद एक बाकी पाँच नाइट रैबिट्स को भी फुसलाया था। पार्टी ने एक एक करके खरगोशों को मार डाला था और अंतिम रात खरगोश की मौत के बाद अथर्व के शरीर के चारों ओर एक सुनहरी चमक दिखाई दी, वह लेवल दो तक पहुँच गया था। उसी समय पाँच नाइट खरगोशों ने गार्जियन नाइट्स के लिए कांस्य प्लेट कवच का एक टुकड़ा पार्टी में योगदान दिया था। उपकरण ने कोला के एचपी को 390 अंक और उसकी रक्षा को छप्पन तक बढ़ा दिया। इसने कोला की नाइट रैबिट सरदार विली के खिलाफ विरोध करने की क्षमता भी बढ़ा दी थी। अभिजात वर्ग के साथ जो सभी मृत थे, केवल बॉस विली खुले मैदान में थे। इस समय विली ज़मीन पर लेटा सो रहा था। यह समय समय पर अपनी पीठ खुजलाता था, अपने लापता गुर्गों से पूरी तरह अनजान। सब लोग अभी के लिए ठीक हो जाओ। मैं विली पर छापा मारने की विधि एक पल में समझाता हूँ। अथर्व चाहता था कि सब पहले आराम करें।
विली का सामना करना आसान नहीं होगा। लड़ाई के लिए उच्च स्तर की एकाग्रता की आवश्यकता होगी क्योंकि एक गलती के कारण सभी को एक साथ दफन कर दिया जाएगा। सुनकर सभी स्वस्थ होने के लिए बैठ गए। उन्होंने अपनी सर्वश्रेष्ठ अवस्था में ठीक होने के लिए खाया और पिया। जैसे ही अथर्व ने अपने एट्रीब्यूट पैनल को कॉल किया, उसकी उंगली हिल गई और हिल गई। वह हाल ही में लेवल दो पर पहुँचा था। एबिसल ब्लेड के कारण उसने जो फ्री एट्रीब्यूट पॉइंट्स प्राप्त किए, वह अन्य खिलाड़ियों से दो पॉइंट्स अधिक थे। वह अपने अंकों के साथ जो चुनाव कर सकता था, वह औसत खिलाड़ी से थोड़ा अधिक था। शुरुआती दौर में एक तलवारबाज की चपलता 20 अंक तक पहुँचने के लिए पर्याप्त थी। हालाँकि अथर्व ने अपने 30 अंक बढ़ाए। चपलता 30 अंक तक पहुँचने पर शरीर के लचीलेपन में निश्चित वृद्धि होगी। इसके बाद अथर्व ने शेष बिंदुओं को स्ट्रेंथ में जोड़ दिया, जिससे उसके लिए बॉस से मुकाबला करना आसान हो गया। अथर्व के पास कांस्य उपकरण के तीन टुकड़े, एक रहस्यमय लोहे की अंगूठी और एक जादुई हथियार था। अथर्व गुण मूल रूप से अपनी आवश्यकताओं तक पहुँच गया था। चरित्र ये फेंग मानव। संबद्ध किंगडम स्टार मून। शीर्षक माइट ऑफ़ ए थाउज़ेंड। काम तलवारबाज। लेवल दो। एचपी पाँच सौ बीस बटा पाँच सौ बीस। आक्रमण शक्ति अट्ठासी। रक्षा शक्ति उनतालीस। हमले की गति पंद्रह। आंदोलन की गति तेरह। गुण शक्ति बत्तीस, चपलता तीस, सहन शक्ति चौबीस, बुद्धि तेरह, जीवन शक्ति तेरह। इस तरह के गुणों के साथ अथर्व में विली के साथ व्यवहार करने में अधिक आत्मविश्वास था। सबको ठीक होते देख अथर्व समझाने लगा, विली में दो हुनर होते हैं। उनमें से एक है किलिंग फेस्ट। उपयोग किए जाने पर विली घृणा को अनदेखा करेगा और निकटतम खिलाड़ियों पर बेतरतीब ढंग से हमला करेगा। ब्लैकी और लोनली, आप दोनों को अपनी पोजिशनिंग पर ध्यान देना होगा। अन्य कौशल डेथ क्लॉज है। कोला, इस कौशल का उपयोग करने से पहले आपको खुद को बॉस से दूर करना होगा। लोनली स्नो बॉस को बाधित करने पर ध्यान दें। समय आने पर मैं आपको याद दिलाऊँगा। एक और बात ध्यान देने योग्य है, विली बहुत चतुर है, इसलिए एक ही हमले के पैटर्न का उपयोग करना जारी न रखें। ठीक है, बस। अगर हम तैयार हैं तो लड़ाई शुरू करो, कोला। भाई फेंग, क्या और कुछ नहीं है जिस पर हमें ध्यान देना है? ब्लैकी फुसफुसाते हुए अथर्व की तरफ़ बढ़ी। यह स्थान डेथली फॉरेस्ट का हेल मॉड था। हर कोई विशेषज्ञ भी नहीं था। हालाँकि अथर्व की व्याख्या इतनी सरल थी कि उन्हें लगा कि इस बॉस को जीतना बहुत आसान है। हालाँकि बहुत सारी एलीट पार्टियाँ थीं जो नॉर्मल मॉड के अंदर मर गई थीं, तो हेल मॉड इतना सरल कैसे हो सकता है? पार्टी नेता, क्या कोई विवरण नहीं है जिस पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता है? सब बहुत चिंतित थे। अथर्व की ओर देखते हुए वे सभी अपनी निगाहों में प्रत्याशा रखते थे, उम्मीद करते थे कि वह बारीक विवरण के बारे में अधिक बोलेंगे। वे नासमझ थे, इसलिए बहुत सी बातें थीं जो उन्हें समझ नहीं आती थीं। अथर्व जैसे विशेषज्ञ के संबंध में जिन बातों को वह महसूस करता था वे सामान्य ज्ञान थे, निश्चित रूप से उनके जैसे नवाबों के लिए सामान्य नहीं थे। अभिजात वर्ग की तुलना बॉस से नहीं की जा सकती। अन्य संभ्रांत दलों को निश्चित रूप से बॉस के हाथों मरना चाहिए था। हालाँकि उनके उपकरण एलीट पार्टी से बेहतर थे, फिर भी वे लेवल एक नोब्स थे। वे स्पष्ट रूप से अपनी कीमत जानते थे। तुम लोग बहुत चिंता करते हो।
आराम करना। समय आने पर मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम्हें क्या करना चाहिए और कब करना चाहिए, इसलिए इसकी चिंता मत करो। कोला, लड़ाई शुरू करें और अधिक बार चकमा देना याद रखें। एक मरहम लगाने वाला बॉस के नुकसान की भरपाई नहीं कर पाएगा, अथर्व मुस्कुराया। उन्होंने महसूस किया कि उनकी पार्टी के सदस्य काफी दिलचस्प थे। जितना उन्होंने सोचा था उससे कहीं अधिक वे विवरण के बारे में गंभीर थे। अपने पिछले जीवन में अथर्व ने छाया के कप्तान के रूप में अनगिनत बार नर्क मोड़ काल कोठरी में प्रवेश किया था। उस जमाने में सौ आदमियों की काल कोठरी की भी कमी नहीं थी। तो वह कैसे नहीं जान सकता था कि छोटे बॉस को हराने के लिए कुछ नोबो का मार्गदर्शन कैसे किया जाए। कोला के पास मुश्किल से जाने के अलावा कोई चारा नहीं था। जैसे ही कोला ने अपनी डिटेक्शन रेंज में प्रवेश किया, विली ने अचानक छलांग लगा दी। कोला को देखते ही उसके मुंह में लार आ गई और उसके दो जोड़े स्टील के पंजे आपस में जुड़कर चिंगारी पैदा करने लगे। कोला ने स्पष्ट रूप से विली के नरसंहार के दिल को उत्तेजित कर दिया था। इसने अपने स्टील के पंजे उठा लिए और कोला की ओर झटपट दौड़ पड़ा। चंगा करना शुरू करें। सभी डैमेज डीलर विली के अंगों पर हमला करने की तैयारी करते हैं। विली का भयानक रूप देखकर अथर्व ने आज्ञा दी। जैसे ही अथर्व ने बोलना समाप्त किया, विली कोला से पहले आ चुका था। इससे पहले कि कोला प्रतिक्रिया कर पाता, उसके नुकीले पंजे आसमान से गिरे, कोला की गर्दन पर वार कर रहे थे। पेंग! कोला ने स्टील के पंजे को रोकने के लिए सहज रूप से अपनी ढाल का इस्तेमाल किया, जिससे चिंगारी की तीन शानदार धारियां बन गईं। ढाल पर पंजों के तीन निशान भी बचे थे। अत्यधिक तेज गति के कारण कोला को अपने शरीर को स्थिर करने के लिए पांच या छह कदम पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। उसके सिर के ऊपर 103 का डैमेज दिखाई दिया। इससे पहले कि कोला हमला कर पाता, विली ने एक बार फिर अपना फौलाद लहराया। इस बार कोला को उसकी ढाल के साथ उड़ते हुए भेजा गया और 105 अंक का नुकसान हुआ। केवल इसी समय कोला पर चंगा उतरा, उसके लिए 43 एचपी की वसूली की। कोला को हुए नुकसान की तुलना में यह वास्तव में नगण्य राशि थी। हर कोई हैरान रह गया। आंदोलन की गति और बॉस की क्षति बहुत भयानक थी। यदि कोला के पास कांस्य उपकरण के दो टुकड़े नहीं होते या यदि वह अपनी ढाल से हमलों को नहीं रोकता, तो वह इन दो हमलों से बस मर जाता। अकेला हिमपात विली पर चार्ज का उपयोग करें। ब्लैकी एविल व्हिप का इस्तेमाल करो। अथर्व को बहुत पहले से ऐसी स्थिति की उम्मीद थी। उन्होंने तुरंत ब्लैकी को बाध्यकारी कौशल का उपयोग करने का निर्देश दिया। लोनली स्नो ने विली के अगले हमले को रोकने के लिए चार्ज का उपयोग करके प्रतिक्रिया व्यक्त की और कोला की जान बचाई। हालांकि लोनली स्नो के हमले से विली को केवल 11 नुकसान हुआ था। इससे वह हक्का बक्का रह गया। उसने अपने अधिकांश गुण बिंदुओं को शक्ति में जोड़ दिया था और उसके पास कांस्य उपकरण के दो टुकड़े भी थे। फिर भी उसने इतनी कम मात्रा में क्षति का सामना किया था। ज्ञात हो कि उनके सामने वाले बॉस के पास 6000 एचपी था। ब्लैकी ने भी अपना ईविल व्हिप भेजकर ओर से जब समाप्त किया।
गहरे काले कांटों की पांच लकीरों ने अचानक विली के पैरों को जकड़ लिया। अथर्व ने मौका पाकर विली के पिछले हिस्से में चक्कर लगाया। हाथ में एबिसल ब्लेड के साथ उसने विली की गर्दन पर डबल चॉप का इस्तेमाल किया, जिससे छियासठ और सड़सठ की क्षति हुई। उसके हमले से ब्लीडिंग प्रभाव भी हुआ, जिससे विली को प्रति सेकंड आठ एचपी का नुकसान हुआ, जो दस सेकंड तक चला। उच्च क्षति ने तुरंत विली को अपनी नफरत को अथर्व पर स्विच करने के लिए प्रेरित किया। हालांकि अथर्व ने इसे कोई मौका नहीं दिया। अपनी तीस फुर्ती के साथ अथर्व स्टील के पंजे से आसानी से चकमा देकर विली से पांच गज की दूरी पर दिखाई दिया। आओ आओ आओ, अथर्व पर झपटते ही विली गुस्से से चिल्लाया। रंगे हुए खिलाड़ी आक्रमण करना शुरू कर देते हैं। कोला, आओ और विली को पकड़ो जब तुम ठीक हो जाओगे। विली के पंजों को चकमा देते हुए अथर्व व्यवस्थित रूप से पीछे हट गया। हालांकि अथर्व को देख रहे अन्य लोगों की आत्मा को धक्का लगा। ऐसा इसलिए था क्योंकि विली के पंजे हर बार अथर्व की खोपड़ी से टकराते थे, जिससे उसके बाल नृत्य में उड़ जाते थे। हालांकि हर कोई हैरान था, फिर भी उन्होंने हमला करना बंद नहीं किया। मैजिक अटैक एक के बाद एक भेजे गए, जबकि लोनली स्नो ने विली के पिछले हिस्से में व्हर्लविंड स्लैश का इस्तेमाल किया। हालांकि उनमें से एक भी नुकसान 20 अंक से अधिक नहीं था। विली का एचपी धीरे धीरे कम हो गया। जब यह कभी कभार अथर्व से टकराता था तो इसका एचपी एक खंड से गिर जाता था। विली का एचपी एक क्षण में ही 90 परसेंट तक गिर गया था। विली क्रोधित हो गया क्योंकि उसने अपने पंजों से एक पागल नृत्य शुरू कर दिया। इसने डेथ क्लॉज का इस्तेमाल किया, जिससे इसकी अटैक स्पीड काफी बढ़ गई। अथर्व इसकी चपेट में आने के करीब था। सौभाग्य से, हालांकि, उसने हमले को रोकने के लिए एबिसल ब्लेड का इस्तेमाल किया था, इससे केवल 130 नुकसान हुआ। इस समय कोला अपने पूर्ण एचपी के साथ ऊपर चला गया। उसने विली के सिर पर एक दैवीय प्रहार का इस्तेमाल किया, जिसके बाद एक सजा दी गई। विली की घृणा केवल हमलों की एक श्रृंखला के बाद कोला में बदल गई। हेट्रेड के स्विचिंग ने विली के डेथ क्लॉज को भी बाधित कर दिया था, विली को उसकी सामान्य स्थिति में लौटा दिया। विली को लक्ष्य बदलते देख अथर्व ने थंडरिंग फ्लैश लहराया। वज्र की तीन धारियां विली के शरीर से गुजरी, जिससे बानवे, एक सौ सोलह, एक सौ सैंतीस क्षति हुई। उसी समय विली को क्षति प्रवर्धन प्रभाव देते हुए इसने दूसरों को इससे 20 परसेंट अधिक क्षति का सौदा करने की अनुमति दी। विली के साथ लड़ाई काफी आसान हो गई। ब्लैकी बिना रुके डार्क एरो भेज रहा था, प्रत्येक को 50 से अधिक नुकसान हो रहा था, जबकि अन्य केवल विली को 20 से अधिक नुकसान से निपटने में कामयाब रहे। एक दर्दनाक पिटाई के कारण विली मुड़कर अथर्व पर हमला करने ही वाला था कि कोला ने एक बार फिर डिवाइन स्ट्राइक और पनिशमेंट दोनों का इस्तेमाल किया। विली की नफरत को जल्दी से कोला में वापस खींच लिया गया। जब विली वापस कोला की तरफ मुड़ा तो अथर्व ने उस पर चोप का इस्तेमाल किया। ऐसे में अथर्व और कोला ने बारी बारी से विली को नाराज कर दिया, जिससे वह किसी भी खिलाड़ी पर हमला करने में असमर्थ हो गया। विली का एचपी लगातार 30 परसेंट तक गिरा। विली ने एक निडर अवस्था में प्रवेश किया, उसका शरीर कई आकारों में बढ़ रहा था। हाथापाई के खिलाड़ी बॉस से दूर रहें। ब्लैकी ईविल व्हिप का प्रयोग करें।
मरहम लगाने वाले, मुझे चंगा करो। अथर्व जोर से चिल्लाया। अपनी वर्तमान स्थिति में विली निश्चित रूप से अपनी बड़ी चाल किलिंग फीस्ट का उपयोग करने जा रहा था। लोनली स्नो और कोला ने अथर्व की आज्ञा सुनकर तुरंत ही बॉस से दूरी बना ली और अथर्व को बॉस को अकेला छोड़ दिया। जब वे दोनों दस गज की सीमा से बाहर हो गए तो विली गायब हो गया। क्या हुआ किसी की समझ में नहीं आया। जब विली फिर से प्रकट हुआ तो वह पहले ही अथर्व की पीठ पर आ चुका था और उसके स्टील के पंजे अचानक नीचे आ गए। अथर्व काफी पहले से इसके लिए तैयार था। उसने आने वाले पंजों को रोकने के लिए अपनी तलवार का इस्तेमाल किया। हालांकि इस हमले को रोकने के बाद विली एक बार फिर गायब हो गया और फिर से अथर्व के पीछे आ गया। विली ने दो सेकंड के अंदर ही अथर्व की पीठ पर सात वार किए। सौभाग्य से अथर्व की चपलता तीस अंक तक पहुंच गई थी। विली की गति से मेल खाने के लिए यह मुश्किल से ही पर्याप्त था। हालांकि अथर्व द्वारा रोका गया प्रत्येक हमला अभी भी उससे एचपी की एक महत्वपूर्ण राशि ले लेगा। उन्होंने जो चंगाई प्राप्त की वे भी लगातार उनके एचपी को ठीक कर रहे थे। छियानवे सत्तानवे प्लस छियालीस छियानवे सत्तानवे प्लस अड़तालीस प्लस बत्तीस छियानवे सत्तानवे प्लस छियालीस। अगर अथर्व के पास 520 एचपी नहीं होता और वह अपने पास आने वाले हर पंजे को ब्लॉक कर देता तो अथर्व 100% निश्चितता के साथ विली की किलिंग दावत से मर जाता। इस समय अथर्व का शेष एचपी 100 अंक तक नहीं पहुंचा। से मुक्त होना अथर्व जोर से चिल्लाया। अपनी बड़ी चाल का उपयोग करने के बाद विली एक कमजोर अवस्था में प्रवेश करेगा। इसे मारने का यह सही मौका था। सभी ने लगातार विली को अपने हमलों से बधाई दी। अंत में विली के शेष 30% एचपी को हटा दिया। इसने चार आइटम गिरा दिए। जैसे ही हर कोई अपनी सांसें छोड़ने वाला था, अथर्व ने सभी की वर्तमान स्थिति पर एक नजर डाली। मरहम लगाने वाले सुस्ती वाले स्लॉथ का शेष एमपी 20% तक नहीं पहुंचा और अन्य दाना का एमपी 10% तक नहीं पहुंचा। अथर्व ने झट से कहा, सब लोग बैठ जाओ और तुरंत ठीक हो जाओ। सभी भ्रमित थे। क्या बॉस अभी मर नहीं गया? उन्हें इतनी जल्दी क्यों होनी चाहिए? हालांकि सभी ने फिर भी अथर्व के बैठने और ठीक होने की आज्ञा सुनी। इससे पहले कि वे पांच सेकंड के लिए भोजन और पेय के साथ बैठकर ठीक हो पाते, एक हिंसक गर्जना ने सभी के कानों में प्रवेश किया। दहाड़ ने पूरे मौत के जंगल को हिला दिया था और उसके बाद जंगल के भीतर से एक काली छाया निकली। काली छाया एक विशाल वेयरवोल्फ थी। वेयरवोल्फ ने विली की लाश को देखा, फिर अथर्व और अन्य लोगों की ओर देखा। यह पिचकाली आंखें अचानक लाल लाल हो गईं। जैसे ही वह एक दहाड़ छोड़ना चाहता था, अथर्व विंड ब्लेड से उसकी ओर दौड़ पड़ा। तत्काल अथर्व ने रसातल बिंद का प्रयोग किया। नौ जंजीरें दिखाई दीं और वेयरवोल्फ और उसके मुंह को बांध दिया, जिससे उसे आवाज करने से रोका गया। इस समय सभी ने आखिरकार वेयरवोल्फ के आंकड़े देखे। इसमें एचपी के दो बड़े बार थे। वेयरवोल्फ फेल्ट लॉर्ड रैंक स्तर तीन, एचपी बारह हजार बटा बारह हजार। बकवास, भगवान बॉस क्यों है? ब्लैकी ने शाप दिया। एक बॉस को मारने के बाद उन्होंने बमुश्किल आराम किया था और अब उनके सामने एक भगवान थे। सरदारों का पद सरदारों से ऊंचा होता था। खेल सचमुच उन्हें मारने की कोशिश कर रहा था। हर कोई याद रखता है, बिल्कुल वेयरवोल्फ फेट को एक और दहाड़ने न दें, अथर्व ने लगातार सबको याद दिलाया। हालांकि अन्य स्पष्ट रूप से डरे हुए थे।
वेयरवुल्फ फेट के शरीर और एचपी के कारण नहीं, बल्कि भयानक लाल आंखों की उस जोड़ी के कारण। उन्होंने हर किसी को डराने वाली भावना दी जिससे चलना मुश्किल हो गया। डेथली फॉरेस्ट के कालकोठरी के सामने स्तर दो के खिलाड़ियों की भीड़ बढ़ रही थी। कालकोठरी में गोता लगाने वाले खिलाड़ियों की एक अंतहीन धारा भी थी। चूंकि बहुत सारे लेवल दो खिलाड़ी थे, इसलिए काफी संख्या में ऐसे खिलाड़ी भी थे जिन्होंने स्टॉल लगा रखे थे, साइड में पेडलिंग कर रहे थे। अच्छी गुणवत्ता स्तर शून्य सामान्य उपकरण, जब आप पास से गुजरते हैं तो इसे याद न करें। आप केवल अच्छे उपकरणों के साथ कालकोठरी में उतर सकते हैं। उपकरण सीमित हैं, जल्दी करो और खरीदो। छोटा एचपी पोशन तुरंत 90 एचपी को एक बार ठीक कर देता है। युद्ध के लिए एक आवश्यक उपकरण जो आपके योग्य है। गॉड्स डोमेन अब 10 घंटे से अधिक समय से खुला था। यहाँ के खिलाड़ी सभी लेवल दो के खिलाड़ी थे। 10 घंटे से अधिक की जद्दोजहद के बाद उन्होंने काफी कुछ सामान इकट्ठा कर लिया था। स्तर दो के कई खिलाड़ियों ने उन वस्तुओं को बेचने का इरादा किया था जिनके लिए उनका कोई उपयोग नहीं था, उन्हें किसी ऐसी चीज के लिए स्विच करना जिसका वे उपयोग कर सकते थे। इस तरह की स्थिति के कारण डेथली फॉरेस्ट में व्यापार फलने फूलने लगा था। हालांकि डेथली फॉरेस्ट के सामने खिलाड़ियों की संख्या बढ़ती रही, कालकोठरी में प्रवेश करने वाले दलों की संख्या घटती रही। केवल वे पार्टियां जो अनजान थीं, डेथली फॉरेस्ट में प्रवेश करेंगी। हालांकि उन खिलाड़ियों को डेथली फॉरेस्ट द्वारा ठीक से पोषित किए जाने के बाद उन्होंने अचानक पाया कि उनकी पिछली मान्यताएं बहुत भोली थीं। इसलिए वे आज्ञाकारी रूप से कालकोठरी के सामने खड़े हो गए। नई पार्टियों को मुस्कुराते हुए कालकोठरी में प्रवेश करते हुए देखते हुए उन्होंने अन्य दलों के साथ जीवन के बारे में बात की। उन्होंने अनुभवी पार्टियों के साथ मिलकर डेथली फॉरेस्ट की रिपोर्टों की भी जांच की थी। कालकोठरी को जीतने के लिए अपनी रणनीतियों में पारस्परिक रूप से सुधार किया। कालकोठरी में प्रवेश करने और मरने वाले खिलाड़ियों की लहर के बाद मौत का जंगल आखिरकार रेड लीफ टाउन में हर खिलाड़ी का पीड़ादायक बिंदु बन गया था। डेथली फॉरेस्ट में प्रवेश करने वाले प्रत्येक खिलाड़ी को कालकोठरी का केवल एक ही आभास होता है। यह बेहद भयानक था। वर्तमान में डेथली फॉरेस्ट के पुनरुत्थान कब्रिस्तान में सफेद प्रकाश की छह धारियां अस्तित्व में आ गईं, जिसके बाद छह आकृतियों ने स्वयं को भीतर से प्रकट किया। इस कालकोठरी को साफ करने का कोई तरीका नहीं है। हिम, मुझे लगता है कि हम राक्षसों को पीसना या खोज करना बेहतर होगा। होश में आने के बाद झाओ युएरू ने अपने नाजुक पैरों पर मुहर लगाई, उसकी छाती ऊपर नीचे हो रही थी। उसकी क्रोधित फिर भी नाजुक उपस्थिति की क्यूटनेस ने तुरंत पुरुष खिलाड़ियों की भीड़ का ध्यान आकर्षित किया। जेंटल स्नो ने अपने सिर को हिलाते हुए कहा, डेथली फॉरेस्ट के अंदर हमारी उपलब्धियां अपेक्षाकृत अच्छी हैं, इसलिए हम आसानी से हार नहीं मान सकते। लेकिन डेथली फॉरेस्ट के अंदर का जंगल बहुत बड़ा है। बड़ी संख्या में छोटे रास्तों को जोड़ने पर हम बिना नक्शे के आसानी से खो जाएंगे। हालांकि मेरा मानना है कि कई रास्तों में से कुछ ऐसे होने चाहिए जो बॉस के स्थान तक ले जाएं। अन्य मार्ग तो केवल हमें भ्रमित करने के जाल के रूप में हैं।
यही कारण है कि हम हमेशा नाइट रैबिट्स द्वारा घात लगाए रहते हैं। जितना अधिक हम लड़ेंगे, उतने अधिक नाइट रैबिट आएंगे। अभी के लिए आइए कुछ जानकारी की जांच करें और देखें कि क्या हम डेथली फॉरेस्ट के लिए एक नक्शा पूरा कर सकते हैं। सभी ने महसूस किया कि जेंटल स्नो की अटकलें समझ में आती हैं, खासकर उस हिस्से के बारे में जहां उन्होंने नाइट रैबिट्स पर हमला किया था। कभी कभी जंगल के भीतर मौलवी जियो यूएर पर निशाना साधते हुए एक द्रुतशीतन तीर दिखाई देता था। अगर यह जियो यूएर के कौशल को चकमा देने के लिए नहीं होता तो उन्हें पार्टी का सफाया करने में काफी समय लगता। इसके अलावा वे जितने गहरे जंगल में गए, उतने ही अधिक रात के खरगोश बन गए। अंत में रात के खरगोशों की संख्या बहुत अधिक हो गई। वे सभी खरगोशों को कंधा देने में असमर्थ थे, जिसके परिणामस्वरूप उनकी मृत्यु हो गई। अगर उन्हें सही रास्ता मिल जाता तो वे अब तक कालकोठरी को साफ कर चुके होते। झाओ युएरू सहमति में केवल अपना सिर हिला सकती थी। पार्टी के नेता वास्तव में जेंटल स्नो थे और जेंटल स्नो के अनुमान हमेशा बहुत सटीक थे। झाओ युएरू उस पर विश्वास किए बिना नहीं रह सका। सुझाव के साथ चलते हुए जेंटल स्नो और झाओ युएरू ने यह कहते हुए कई बार चिल्लाया कि वे डेथली फॉरेस्ट के बारे में जानकारी का आदान प्रदान करना चाहते हैं। इसे नकारा नहीं जा सकता था। दो महान सुंदरियों द्वारा बुलाए जाने से उत्पन्न हड़ताली प्रभा। अचानक मौत के जंगल में माहौल उबलने लगा क्योंकि खिलाड़ी एक के बाद एक दौड़ते चले गए। उनमें से प्रत्येक प्रथम स्थान प्राप्त करना चाहता था। बहुत सारे पुरुष खिलाड़ी, यह उनके लिए एक देवी से बात करने का एक शानदार मौका था। कौन जानता था, अगर देवी ने उन पर दृष्टि डाली होती तो वे भविष्य में एक धन्य जीवन जीने में सक्षम हो सकते थे। इस बीच डेथली फॉरेस्ट के हेल मॉड के अंदर कालकोठरी के भीतर का आकाश पहले ही काला हो चुका था। हजारों पक्षी आसमान में उड़ गए, जंगल को एक घातक सन्नाटे में छोड़ दिया। वेयरवोल्फ फेल्ट कोई आम राक्षस नहीं था। यह एक बहुत प्रसिद्ध वेयरवोल्फ था। अतीत में इसने रेड लीफ टाउन में अनगिनत नरसंहार किए, लगभग रेड लीफ टाउन को मौत के शहर में बदल दिया। गुस्से में स्टार मून किंगडम ने फेट को घेरने के लिए अपनी सेना भेजी थी। अंत में ग्रेट स्वॉर्ड मास्टर हिल्टन द्वारा भारी रूप से घायल होने के बाद फेट अपने घावों का इलाज करने के लिए डेथली फॉरेस्ट में भाग गया था। यही कारण था कि मौत के जंगल का कालकोठरी मौजूद था। हेल मॉड में फेट के पास तीन निरपेक्ष कौशल थे। पहला डेथ स्टेयर था। जिन शत्रुओं को लगा कि वे घूर रहे हैं, उनकी हमले की गति और गति की गति बहुत कम हो जाएगी। यदि किसी की इच्छा शक्ति कमजोर होती है तो वह हिल भी नहीं सकता। फिलहाल केवल अथर्व के ही एजिलिटी में तीस अंक थे। अपने पास मौजूद तीन छिपे हुए बुनियादी कौशल को सक्रिय करने के बाद उन्होंने डेथ स्टेयर के प्रति एक निश्चित मात्रा में प्रतिरोध प्राप्त किया। जहां तक अन्य लोगों की बात है, उनकी प्रतिक्रियाएं बहुत धीमी हो जाएंगी। यही कारण है कि अथर्व वेयरवोल्फ को नियंत्रण में रखने वाला बना रहा, जबकि नींद में डूबे रहने वाले स्लॉथ ने अथर्व को लगातार ठीक किया। हालांकि सुस्ती की सुस्ती की कास्टिंग की गति आधी हो गई थी। हाथापाई करने वाले खिलाड़ियों के लिए वे किसी भी तरह की मदद नहीं कर रहे थे। हालांकि ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि वे मदद नहीं करना चाहते थे, बल्कि ऐसा इसलिए था क्योंकि उनके पास मदद करने का कोई तरीका नहीं था। वेयरवोल्फ फेट की हमले की गति बहुत तेज थी। यह इस हद तक था कि वे इसके हमलों पर प्रतिक्रिया नहीं कर सकते थे।
यह ऐसा था जैसे वे एक विशेषज्ञ के खिलाफ सामना कर रहे थे, जो वुक्सिया उपन्यास से सीधे बाहर आया था। सामान्य लोगों को हस्तक्षेप करने का कोई मौका नहीं था। यदि वे युद्ध के लिए भागे होते तो वे केवल और अधिक परेशानी पैदा कर रहे होते। इसलिए अभी भी पक्ष से देखना बेहतर था। वर्तमान में केवल रंगे हुए दानों ने नुकसान पहुंचाया। हालांकि हुआ नुकसान बहुत कम था। यहां तक कि ब्लैकी के डार्क एरो केवल 24 प्रत्येक को नुकसान पहुंचा रहे थे। अकेला दहाड़ को बीच में फेट को अचानक सांस लेते देख अथर्व तुरंत चिल्लाया। लोनली स्नो बहुत पहले से इस पल के लिए तैयार थी। तुरंत वह आगे बढ़ा और चार्ज का इस्तेमाल किया, जिससे फेट एक सेकंड की बेहोशी की स्थिति में आ गया। फिर वह जल्दी से पीछे हट गया। अथर्व ने थंडरिंग फ्लैश, डबल चॉप और चॉप का इस्तेमाल करने का मौका लिया। एक के बाद एक हमले फेट की छाती पर लगे। फेट अपनी सांस लेने से पहले ही मुंह भर खून थूक चुका था। अथर्व ने इसे भयानक 500 नुकसान पहुंचाया था। एक पल के भीतर फेट का एचपी अठहत्तर परसेंट तक गिर गया था। देख हर कोई गदगद हो गया। अथर्व के शक्तिशाली कार्यों के बारे में उनके पास कहने के लिए केवल एक शब्द था, अद्भुत। वे अथर्व की दृष्टि से और भी अधिक प्रभावित हुए। उन्होंने वास्तव में फेट के शरीर में इस तरह की कमजोरी का पता लगाया था। अब सभी को और अधिक आश्वस्त किया गया था कि अथर्व उतना सरल नहीं था जितना वह दिखता था। हालांकि अथर्व ने कोई खास उत्साह नहीं दिखाया। हालांकि उन्होंने हेल्स रोर को बाधित किया था और पार्टी वाइब से परहेज किया था, यह एक विपरीत प्रभाव पैदा करेगा। मुंह भर खून थूकने के बाद वेयरवोल्फ फेट की स्थिति और भी सुखद हो गई। इसने अपना सिर इधर उधर घुमाया और तुरंत अपने तेज पंजे से अथर्व पर वार किया। फेल्ट के पंजों की काटने की गति पहले की तुलना में एक कदम और भी तेज थी, जो आकाश को उसके पंजों के बाद की छवियों से भर रही थी। हालांकि अथर्व भी कमजोर नहीं था। शक्ति, चपलता और धीरज, अथर्व ने इन तीनों गुणों के छिपे हुए बुनियादी कौशल को सक्रिय किया। इन कौशलों के सक्रिय होने के साथ इसका मतलब था कि अथर्व का संविधान अब एक औसत खिलाड़ी का नहीं बल्कि असाधारण था। डेथली फॉरेस्ट में आने में अथर्व की सबसे बड़ी संपत्ति यह असाधारण अवस्था थी जिसे वह किसी भी समय सक्रिय कर सकता था। इसके साथ वह वे काम कर सकता था जो सामान्य खिलाड़ी नहीं कर सकते थे। पंजों की छवियों से भरे आकाश के नीचे अथर्व अभी भी सुरक्षित और स्वस्थ रह सकता था। यह ऐसा था जैसे अथर्व बाद की छवियों के नीचे नाच रहा हो। कभी कभी अथर्व ने अपनी तलवार का इस्तेमाल उन हमलों को रोकने के लिए किया जिन्हें वह टाल नहीं सकता था। यह एक असाधारण स्थिति में होने की शक्ति थी। उनकी पांचों इंद्रियां अत्यंत संवेदनशील हो गईं और उनके मस्तिष्क की प्रसंस्करण क्षमता असाधारण रूप से केंद्रित हो गई। अथर्व अपने शरीर का पूरी क्षमता से उपयोग कर सकता था। यदि यह एक औसत खिलाड़ी होता, हालांकि वे इस तरह के कारनामे करने में असमर्थ होते। यह असाधारण स्थिति के लिए मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से कठिन था। अगर अथर्व को पहले इसकी आदत नहीं होती तो वह कुछ सेकंड के लिए ही ऐसी स्थिति बनाए रख पाता। पंजे और तलवार आपस में जुड़े हुए हैं, जिससे अनगिनत चमकदार चिंगारी पैदा होती हैं।
दोनों पक्षों का एचपी लगातार गिर रहा था। सौभाग्य से अथर्व उनींदा स्लॉथ के समय पर उपचार के साथ विनिमय से बचने में सक्षम था। बाद में अथर्व के आदेश के तहत लोनली स्नो कभी कभी नर्क की दहाड़ को बाधित कर देती थी, जबकि जब भी अथर्व खतरे में होता था, कोला पीछे हट जाती थी और ब्लैकी फेट की हरकतों को रोकने के लिए इविल व्हिप का इस्तेमाल करती थी। ऐसे में वेयरवुल्फ फेट का एचपी लगातार घटता गया, सत्तर परसेंट, साठ परसेंट, तीस परसेंट। हर कोई बॉस के सामने एक सीधी रेखा में खड़ा हो जाता है। जल्दी से जब अथर्व ने वेयरवुल्फ फेट के एचपी को तीस परसेंट के करीब देखा तो वह जल्दी से चिल्लाया। वेयरवुल्फ फेट सबसे भयावह तब होगा जब उसका एचपी घटकर तीस परसेंट हो जाएगा। इस समय के दौरान नर्क की दहाड़ को बाधित करना असंभव था। वे इसे केवल सिर पर ले सकते थे। किसी को कोई हिचकिचाहट नहीं थी। वे जानते थे कि बॉस निडर होने वाला था। उन्होंने तुरंत कार्रवाई की, वेयरवुल्फ फेट के खिलाफ एक सीधी रेखा बनाई, जबकि इससे तीस गज की दूरी भी बनाए रखी। जिस क्षण वेयरवुल्फ फेट का एचपी तीस परसेंट तक पहुंच गया, उसके फर ने रंग बदलना शुरू कर दिया। एक क्षण के भीतर उसका फर बर्फसफेद हो गया था और उसकी आंखों से खून की दो धाराएं रिसने लगीं। इसकी छाती भी तेजी से फैलने लगी, मानो यह एक सूजा हुआ मेंढक हो। अथर्व ने तुरंत ग्रेविटी लिबरेशन को सक्रिय कर दिया, जल्दी से सबके सामने आ गया। कोला, मुझ पर सुरक्षा आशीर्वाद का उपयोग करो, अथर्व जोर से चिल्लाया। प्रोटेक्शन ब्लेसिंग छह सेकंड की अवधि के लिए एक पार्टी सदस्य द्वारा लिए गए नुकसान को 50 परसेंट तक कम करने में सक्षम था। यह पांच मिनट के कूलडाउन के साथ एक जीवनरक्षक कौशल था और अभी इसका उपयोग करने का एकदम सही समय था। गार्जियन नाइट्स का प्रोटेक्शन ब्लेसिंग और शील्ड वॉरियर्स का शील्ड वॉल। डेथली फॉरेस्ट के हेल मॉड के अंदर इन दो स्किल्स में एक उच्च गिरावट दर थी। इससे पहले अथर्व ने कुछ अनावश्यक नाइट रैबिट्स को साफ करने में समय बर्बाद करने का कारण यह कौशल संरक्षण आशीर्वाद प्राप्त करना था। कोला बहुत पहले से इस पल के लिए तैयार थी। जैसे ही अथर्व ने आज्ञा दी, उसका मुख दिव्य ग्रंथों का जाप करने लगा। अथर्व पर दिव्य दिव्य ग्रंथों की धारियां दौड़ पड़ी। संरक्षण आशीर्वाद। अचानक अथर्व अनगिनत सुनहरे दिव्य ग्रंथों से घिरा हुआ था, जिससे एक चमकदार सुनहरी चमक निकल रही थी। उसी समय पंक्ति के पीछे नींद में डूबे स्लॉथ ने लगातार रिकवर और लाइफ प्रेयर डाली, अथर्व के एचपी को पूरी तरह से वापस खींचा और उसे उसकी सबसे अच्छी स्थिति में लौटा दिया। एक धमाकेदार आक्रमण के लिए तैयार रहें। बिल्कुल मेरी पीठ से मत हटो। वेयरवुल्फ फेट की दृष्टि रेखा को उनकी ओर जाते देख अथर्व ने आज्ञा के अनुसार एबिसल ब्लेड को अपनी छाती पर पकड़ लिया। अथर्व की बातें सुनकर सभी टेंशन में आने लगे। शुरू में उनके हृदय में साहस नहीं था, अब उनके दिल पागलों की तरह धड़कने लगे। वेयरवुल्फ फेट द्वारा अपने कौशल का उपयोग करने से पहले ही वे ठंडे पसीने से लथपथ थे। अचानक वेयरवुल्फ फेट हिल गया। उसकी फैली हुई छाती ऊपर की ओर बढ़ने लगी, उसके गले से होते हुए उसके मुंह तक जाने लगी। हो एक पल के भीतर अथर्व को छोड़कर सभी ने महसूस किया कि उनका दिल धड़कना बंद कर रहा है।
यह ऐसा था मानो दुनिया धूसर और खामोश हो गई हो। आकाश में उड़ते पक्षी भी गतिहीन हो गए थे। हर कोई वेयरवोल्फ फेट के शरीर से निकलने वाली ग्रे रंग की लहरों को स्पष्ट रूप से देख सकता था। लकीर दर लकीर इसका लगातार विस्तार हुआ। गहरे भूरे रंग की लहरें जल्दी ही सबके सामने आ गईं। हालाँकि वे एक मांसपेशी भी नहीं हिला सकते थे। ऐसा इसलिए नहीं था कि वे हिलना नहीं चाहते थे, बल्कि इसलिए कि उनका शरीर उनके विचारों की गति के साथ तालमेल नहीं बिठा सका। हर कोई महसूस कर सकता था कि समय असाधारण धीमी गति से आगे बढ़ रहा है। हालाँकि सभी को यह समझ में आया कि समय की गति भले ही धीमी दिखाई दे रही हो, लेकिन वास्तव में यह गति के शिखर पर चल रही थी। तलवारें पार करने वाले पूर्ण विशेषज्ञों की तरह जिस क्षण आदान प्रदान हुआ, समय असाधारण रूप से धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। इस समय केवल अथर्व थोड़ा हिल गया। फैंटम किल। जैसे ही गहरे भूरे रंग की लहरें अथर्व के सामने आईं, उसका हमशक्ल उसके सामने रुक गया था। वहीं हमशक्ल ने पैरी का इस्तेमाल किया। इसके बाद ग्रे रिपल्स ने डोपेलगैंगर के साथ संपर्क बनाया। हालाँकि उन्हें डोपेलगैंगर की पैरी द्वारा रोक दिया गया था, जबकि डोपेलगैंगर खुद एक कदम पीछे हट गया। उन्होंने ही अथर्व से टकराकर अपने शरीर को स्थिर किया था। डोपेलगैंगर के खुद को स्थिर करने के ठीक बाद लहरों की एक और लहर मुंहतोड़ आई। लहरें इस बार डोपेलगैंगर के शरीर से गुजरी, जिससे उसका एचपी तुरंत 300 अंक कम हो गया। उसके पीछे अथर्व को भी 30 क्षति हुई थी, जबकि अथर्व के पीछे अन्य को 20 क्षति हुई थी। हालाँकि लहरें सिर्फ एक लहर से नहीं रुकीं। जब तरंगों की तीसरी लहर डोपेलगैंगर से गुजरी तो उसका शरीर तुरंत बिखर गया था। अथर्व के सिर के ऊपर 100 पॉइंट का डैमेज भी दिखाई दिया। इसके बाद गहरे भूरे रंग की तरंगों की लहर के बाद लहर चली। एक सौ, एक सौ, एक सौ, एक सौ। अथर्व का एचपी बार बार गिरता गया और केवल नब्बे अंक रह गया। जब लहरों की अंतिम लहर अथर्व से छुटकारा पाने वाली थी तो उसने पैरी का इस्तेमाल किया। हाँ, अथर्व एक बड़ा कदम पीछे हट गया। हालाँकि उसे कोई नुकसान नहीं हुआ। उसके पीछे के लोग भी बाल बाल बचे। हालाँकि हमलों की कई लहरों से गुजरने के बाद उनका एचपी पचास परसेंट से अधिक नहीं था। इस समय नींद में सुस्ती की रिकवरी केवल अथर्व के शरीर पर उतरी थी। अथर्व के एचपी को वापस 140 पर खींच लिया, जिसके बाद उसने जीवन भुगतान का उपयोग किया। अथर्व के लिए 130 एचपी की वसूली की। एक क्षण के भीतर अथर्व का एचपी पचास परसेंट से अधिक हो गया था। यह दहाड़ वास्तव में शक्तिशाली है। मैंने तो सोचा भी था कि हम खत्म हो गए, ब्लैकी ने अपने माथे से ठंडा पसीना पोंछा। अगर अथर्व ने उनके सामने ब्लॉक नहीं किया होता तो वे सभी अब तक जा चुके होते। जब उसने सोचा कि अथर्व लगभग कैसे मर गया तो ब्लैकी का दिल तेजी से धड़कने लगा, प्रति मिनट 180 धड़कनों तक पहुंच गया। अथर्व मरेगा तो वे भी मरेंगे, पार्टी में कोई और नहीं था जो लंबे समय तक वेयरवोल्फ फेट को पिन कर सके। इस समय सभी ने अथर्व को ऐसे देखा जैसे वे किसी राक्षस को देख रहे हों। उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि अथर्व चतुराई से अपने हमशक्ल का इस्तेमाल उन दो हमलों को रोकने के लिए करेगा। उन्होंने अंतिम हमले में भी पैरी का इस्तेमाल किया था। जिस तरह से अथर्व ने नुकसान और एचपी दोनों की गणना की थी वह बिल्कुल शानदार था। ऐसी तकनीक निश्चित रूप से देवताओं के दायरे से संबंधित थी। दिन में सपने देखना बंद करो, तुम सब जल्दी से बॉस पर हमला करो, यह अभी कमजोर अवस्था में है।
अपनी पार्टी की प्रतिक्रिया पर अथर्व ने केवल अपने कंधे उचकाए। इस तरह की तकनीक कई विशेषज्ञों द्वारा कुछ और वर्षों में की जा सकती है। हालाँकि अथर्व को अभी आराम करना था। अभी उन्हें जिस चीज पर सबसे ज्यादा ध्यान देना था वो थी बॉस। केवल वह जानता था कि वेयरवोल्फ फेट से निपटना कितना कठिन था। पवन ब्लेड ग्रेविटी लिबरेशन सक्रिय होने के साथ अथर्व तुरंत फेट के सामने आ गया। उसने एबिसल ब्लेड को कसकर पकड़ लिया, फेट की छाती की ओर लगातार हमले किए। थंडरिंग फ्लैश, डबल चॉप, काटना। एक के बाद एक वेयरवोल्फ फेट के सिर के ऊपर एक सौ से अधिक की क्षति दिखाई दी। पार्टी के अन्य सदस्य भी प्रत्येक हमले के साथ 20 से अधिक की क्षति से निपटने में सक्षम थे। बहुत जल्दी उन्होंने वेयरवोल्फ फेट के एचपी को 15% तक कम कर दिया था। जब उन्होंने देखा कि फेट मरने वाला है तो सभी ने उत्साह की मुस्कान दिखाई। लापरवाह मत बनो, ब्लैकी अपने ईविल व्हिप का उपयोग करो। लोनली स्नो चार्ज के साथ बीच में आने के लिए तैयार रहें। वेयरवोल्फ फेट के हमले को चकमा देते हुए अथर्व ने कमान संभाली। ऐसे में कहा जाए तो क्या करें, सबके दिल अचानक से सिकुड़ गए। Death stare and a hell's roar पहले से ही अकल्पनीय रूप से भयानक था। अगर यहाँ कोई और पार्टी होती तो वे बहुत पहले ही कब्रिस्तान में वापस आ जाते। क्या वेयरवोल्फ फेट के पास वास्तव में एक और शक्तिशाली कौशल हो सकता है? यह नर्क विधा कितनी भयानक थी। अथर्व ने वेयरवोल्फ फेट के एचपी पर लगातार ध्यान दिया। जैसे ही फेट का एचपी 10% तक गिर गया, उसकी तीसरी बड़ी चाल आखिरकार आ गई। मौत निडर। इस कदम से वेयरवोल्फ फेट की हमले की गति में 100% की वृद्धि होगी, इसकी गति में 40% की वृद्धि होगी और इसकी हमले की शक्ति में 100% की वृद्धि होगी जब तक कि यह मर नहीं जाता। यह ठीक यही कदम था जिसने अनगिनत संभ्रांत दलों को पागलपन में अभिशाप देने का कारण बना। डेथ बेरसक को सक्रिय करने के बाद वेयरवोल्फ फेट का फर लाल होने लगा। क्षण भर में उसका रंग रक्तलाल हो गया था। अपनी क्रिम्सन लाल आंखों और नुकीले नुकीले हिस्सों को जोड़ते हुए फेट उल्लेखनीय रूप से एक रक्तबीज की तरह लग रहा था। इसके भयानक रूप ने सभी को अनजाने में एक कदम पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया था। वे फेट द्वारा दिए गए खतरे की हवा को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकते थे। अथर्व ने एक और डबल चॉप का इस्तेमाल किया, जिसमें ब्लीडिंग इफेक्ट को पांच परतों में रखा गया था। बाद में वह घूमा और भागा। डेथ बेरसक को सक्रिय करने के बाद स्तर पांच के तहत कोई भी नहीं था जो फेट को ब्लॉक करने में सक्षम था। इसमें अथर्व भी शामिल था, भले ही उसके पास जादुई हथियार था। एकमात्र तरीका यह था कि इसे पतंग एक किया जाए और धीरे धीरे पीसकर मौत के घाट उतार दिया जाए। जैसे ही अथर्व दस गज की दूरी से भागा, फेट की मोटी जांघों का आकार अचानक दोगुना हो गया। उसका एक पैर अचानक जमीन से टकराया, जिससे वह तीर की तरह उड़ता हुआ अथर्व की ओर भागा। अथर्व बड़ी चट्टान के स्थान पर पहुंचने वाला था, लेकिन उसके पीछे फेट की गति बहुत तेज थी। वह निश्चित रूप से नहीं कर सका। अथर्व ने अचानक नब्बे डिग्री का तीखा मोड़ लिया। हाँ, बिना किसी मोड़ के वेयरवोल्फ फेट सीधे बड़ी चट्टान में धंस गया, जिससे उसका रास्ता अवरुद्ध हो गया, जिससे वह मलबे में बदल गया। खंडित चट्टानें एक व्यक्ति के सिर के आकार को दस गज से अधिक दूर उड़ते हुए भेजा गया था।
इतनी भयानक ताकत देखकर कोला जैसे भयंकर आदमी का भी दिल कांप उठा था। अगर वो उन पंजों से टकरा जाता तो वो मांस का पेस्ट जरूर बन जाता। इस समय अथर्व ने पहले ही फेट से 20 गज की दूरी बना ली थी। इस बीच जादूगरों के हमले कभी नहीं रुके। वे फेट के एचपी को लगातार ग्राउंडेड कर रहे हैं। पतंग फेल्ट करने की अथर्व की योजना सफल रही। जब भी वेयरवोल्फ फेल्ट पकड़ने वाला होता, लोनली स्नो उस पर हमला कर देता। इसके बाद उन्होंने बोन क्रशर के साथ फेल्ट की गति को बहुत कम कर दिया। बाद में वह एक बार फिर फेल्ट से दूर हो गया। जब लोनली स्नो के कौशल कूल डाउन पर थे तो ब्लैकी ने फेल्ट को एक बार फिर से जकड़ने के लिए ईविल व्हिप का इस्तेमाल किया। उन दोनों के कौशल में एक त्वरित कूलडाउन था। अथर्व के सामयिक एबिसल बिंद के साथ उन्होंने बिना रुके वेयरवोल्फ फेट के साथ खेलने के लिए एक आदर्श चक्र बनाया था। सात परसेंट, छह परसेंट, पाँच परसेंट, तीन परसेंट। अंत में जब फेट के पास केवल एक परसेंट एचपी शेष था तो अथर्व अचानक घूम गया। पवन ब्लेड, थंडरिंग फ्लैश, काटना, डबल चॉप। अथर्व की अकेली तलवार वेयरवोल्फ फेट की छाती पर धंस गई, जिससे उसका अंतिम एक परसेंट एचपी दूर हो गया। सिस्टम, आपकी पार्टी नर्क मोड काल कोठरी को साफ करने वाली पहली पार्टी है। पुरस्कार में 100 परसेंट की वृद्धि हुई, लूट में 100 परसेंट की वृद्धि हुई। सिस्टम डेथली फॉरेस्ट का क्लियर हेल मोड। पुरस्कृत 8000 एक्सप। इस समय वेयरवोल्फ फेट में विस्फोट हो गया, जिससे 10 से अधिक आइटम गिर गए और उनमें से एक था जिसने अथर्व की आंखों में चमक ला दी थी। क्रिम्सन ब्लेड। यह एक तलवार थी जिसमें ताज़ा खून का रंग था। इसने एक सुस्त लाल चमक दी और ब्लेड के किनारों से टपकने वाले लाल तरल की हल्की बूंदें भी थीं। पूरी तलवार ने एक घनी मारक आभा प्रकट की। अथर्व ने कभी नहीं सोचा था कि इतनी कम दर वाली वस्तु वास्तव में उसके सामने आ जाएगी। टीएल नोट्स। एक पतंग वीडियो गेमिंग और अन्य जगहों पर एक शब्द का वर्णन करने के लिए जब एक रेंजेड फाइटर दौड़कर और शूटिंग करके एक हैंड टू हैंड फाइटर के साथ झड़प करता है। इसके दो उद्देश्य हो सकते हैं। ए, हाथ से हाथ की सीमा के बाहर रहते हुए दुश्मन को नुकसान पहुंचाना, या बी, दुश्मन को अपना पीछा करने के लिए ताकि आप उन्हें एक विशिष्ट स्थान पर ले जा सकें।